हेलो बच्चों, क्या हाल है? आप, हम लोगों ने लास्ट सीरीज में इस Percentile Booster की सीरीज में last chapter alcohol phenol ethers का डिस्कस किया था। आ, कुछ सवाल इंपॉर्टेंट थे, कुछ सवाल पुराने थे, आ, कुछ चीज़ों को रिवाइज करके उस चैप्टर को कवर किया जा सकता है। आज जो नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं या नेक्स्ट चैप्टर का थोड़ा सा रिवीजन करना चाहते हैं, अब वो है aldehyde ketones कार्बोक्सिलिक एसिड। ये जो चैप्टर है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अब पुरानी बातों से भी थोड़ा सा लिंक है और मुझे लगता है पुराने फंक्शनल ग्रुप आकर यहीं आराम करते हैं। आप किसी भी फंक्शनल ग्रुप से शुरुआत करते हैं एक अच्छे सवाल की तो वो लास्ट में आके यहीं रुकता है, and that is aldehyde ketones and carboxylic acid. और जब वो यहां रुकता है तो इसके बाद एक और रिएक्शन स्टार्ट होती है जो एल्डिहाइड Ketones की अपनी पर्सनल रिएक्शन। ठीक, तो चलिए इसी को डिस्कशन में फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहला जो सवाल उठाते हैं ये पूछा गया सवाल है, ठीक सवाल बनाया गया था लेकिन पुरानी कॉन्सेप्ट से ही रिलेटेड है, कुछ बहुत नयापन नहीं है, because ये सवाल इस तरह के सवाल जिसमें प्योर कार्बोनिल ग्रुप की न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस को हाईलाइट किया जाता है, ये कई बार देखा जा चुका है। तो इसका मतलब ये हुआ सर इसमें कुछ खास नयापन नहीं है, आ, ये काफी हद तक सिमिलर ही है। तो अगर देखा जाए तो यहां पर भी मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास एक प्योर कार्बोनिल ग्रुप है और ये जो प्योर कार्बोनिल ग्रुप है वो सर साइनाइड के साथ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन कर सकता है। हाँ, ये अलग बात है सर, अगर ये एक ऐसा कार्बोनिल ग्रुप होता जिस पर एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, that is aromatic aldehyde लिया गया होता, तो ऐसे में सर बहुत ज्यादा संभावनाएं थी कि ये बेंजोइन कंडेंसेशन करता। लेकिन अब यहां पर ऐसा कुछ भी सीन नहीं है, मुझे ऐसा लगता है ये साइनाइड जो है सर ये इस न्यूक्लियोफिल इस डेल प्लस पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करेगा। और हाइड्रोलिसिस ये कहती है कि साइनाइड जब लग जाता है तो after hydrolysis you get an acid. Cyanide की पार्शियल हाइड्रोलिसिस तो अमाइड बनाती है, लेकिन साइनाइड की फुल हाइड्रोलिसिस एसिड बनाती है। तो अगर किसी सवाल में ऐसा लिखा मिले कि आ, मेरे पास साइनाइड ग्रुप है और मैं इसको पार्शियली हाइड्रोलाइज कर रहा हूं, that is ये वर्ड यूज करना पड़ेगा उसको, पार्शियल हाइड्रोलिसिस। तो अगर आप उसको पार्सल पार्शियली हाइड्रोलाइज कर रहे हैं तो ऐसे में सर जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो अमाइड बनता है। लेकिन अगर आप साइनाइड की फुल हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, यानी अगर इसकी फर्दर हाइड्रोलिसिस की जाए तो ऐसे में जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो एसिड बनता है। तो अगर सवाल में मेंशन नहीं किया गया है तो फिर ऐसे में तो फिर हम इसका डायरेक्ट आंसर एसिड ही लिखते हैं, क्योंकि अगर आपने मेंशन नहीं किया तो मैं ये अज्यूम करता हूं कि पहले अमाइड बनेगा, अमाइड एसिड का डेरिवेटिव है और एसिड का कोई भी डेरिवेटिव हाइड्रोलिसिस के बाद दोबारा एसिड ही बनाता है। तो इसका मतलब ये हुआ सर इस सवाल में भी मुझे ऐसा लगता है कि इस एसिडिक एनवायरनमेंट में फाइनली जब साइनाइड का एडिशन हो चुका होगा तो जो पी प्रोडक्ट बनेगा वो हाइड्रोलिसिस के बाद एक एसिड होगा। इसका मतलब ये हुआ जो अगर मैं पहले पी की बात करूं तो वो जो पी निकल के आने वाला है वो ऐसा कुछ निकल के आने वाला है जिसमें ये रिंग होगी, पीछे मैंने कुछ किया नहीं, ये सीएल होगा और इधर आ जाएगा OH, इधर लग जाएगा एक सी एस थ्री और इधर लग जाएगा सी ओ एच। हाँ सर, मुझे बात भी आपकी सही लगती है, ये आपका पी ही होना चाहिए। लेकिन आप, अगर मैं पी के बाद क्यू की बात करूं तो सर ये जो रिएजेंट है, ये रिएजेंट किसी एसिड के सामने रखने का शायद एक ही पर्पस है कि ये एस्टरफिकेशन करने की कोशिश कर रहा है। सर दिस इज एस्ट्रीफिकेशन, यानी एसिड और अल्कोहल एसिडिक एनवायरनमेंट में, एक कम एसिडिक एनवायरनमेंट में, यानी H plus की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ज्यादा न ली जाए, अदरवाइज जो अल्कोहल लिया गया है वो अल्कोहल ही डिहाइड्रेट करने लगेगा और एल्कीन बनने लगेगी। यानी एस्टरिफिकेशन अगर आप कर रहे हैं तो उस एस्टरिफिकेशन प्रोसेस में जो H plus की डिमांड है वो बहुत ज्यादा नहीं है। H plus अपने मतलब भर का लीजिए सर, ये कैटलाइज मैकेनिज्म है, घूम फिर के वापस निकल आएगा, आपको भरने की क्या जरूरत है, क्योंकि अगर आपने H plus भर दिया तो कहीं ऐसा ना हो कि H plus अल्कोहल पर अप्रोच करने लगे, और अल्कोहल पर H plus का अप्रोच बहुत दर्दनाक होगा, क्योंकि वो अल्कोहल को खत्म करके एल्कीन बनाने लगेगा। आप सोचेंगे मीठी मीठी स्मेल आएगी, एस्टर बनेंगे, यहां कुछ ना होगा, एक एल्कीन तैयार हो जाएगी, अल्कोहल भी चला जाएगा। बात समझ रहे हैं? तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर एस्ट्रिफिकेशन आप करते हैं तो ये एस्ट्रिफिकेशन में ये जो COH ग्रुप है वो ETOH के साथ एक एस्टर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सर ये बड़ा सीधा है, मैकेनिज्म तो नहीं लिख रहे हैं, बट आंसर मुझे समझ में आता है यहां तक का कि भाई ये पीछे जैसा था वैसा है, और यहां पर आपका कार्बन है, इस कार्बन पर एक OH है, इस कार्बन पर एक CH3 भी लगा है, और नीचे आपका एक एस्टर तैयार हो गया COOET। सर ये मेरा एस्टर, और एस्टर जब बन जाता है तो मुझे लगता है कि खूबसूरत रिएक्शन स्टार्ट होती है ग्रिग्नार्ड के साथ। ग्रिग्नार्ड जो होता है वो एक्सिस में एस्टर के साथ रिएक्ट करके कोशिश, कोशिश करता है कि वो एक थ्री डिग्री अल्कोहल बनाए, अगर वो ester methyl for, alkyl formate नहीं, यानी एस्टर वो जो एल्काइल फॉर्मेट होता है, यानी H C double bond O O, H C double bond O, तो सर वो तो टू डिग्री अल्कोहल बनाएगा एक्सेस ग्रिग्नार्ड के साथ रिएक्ट करके, लेकिन इसके अलावा कोई भी एस्टर आप लें तो उस केस में सर पक्का आपको थ्री डिग्री अल्कोहल देखने को मिलेगा। तो अगर आप थ्री डिग्री अल्कोहल की बात करते हैं और फाइनल प्रोडक्ट की बात करते हैं तो साफ समझ में आता है सर ये ग्रिग्नार्ड इस COET के साथ रिएक्ट करेगा। अगर मैकेनिज्म ले तो एस्टर की एक सिंपल मैकेनिज्म की बात कर लेते हैं, आर सी ओ ई टी मानकर ग्रिग्नार्ड के साथ इसकी रिएक्शन कराते हैं। तो चलिए सर ग्रिग्नार्ड जो आपने लिया है वो कौन है, मान लीजिए ऐसे ले लेते हैं C S three M G B R. अब अगर ये एक्सेस में है तो क्या होगा सर, पहला स्टेप ये होगा। अब इस पहले स्टेप में लॉजिकल है सर, ये पाई बॉन्ड टूटेगा सर, ऐसे कैसे सिग्मा बॉन्ड को तोड़ देंगे, पहले पाई बॉन्ड टूटेगा, तो जो इसका, अ, ट्रांजिशन स्टेट या इंटरमीडिएट टाइप की जो चीज बनेगी जिसको आप, आप बोल सकते हैं, ये आ जाएगा सी एच थ्री और इधर आ जाएगा ओ ई टी। सर ये आपका पहला। मजे की बात क्या है सर, जिस कार्बन पर आपने अटैक किया है वो कार्बन एस पी टू, ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, न्यूक्लियोफाइल आ रहा है और देखिए लीविंग ग्रुप जा रहा है, कैसे जा रहा है, ये वाला कार्बन एस पी थ्री, अच्छा, और आगे बात करते हैं, और आगे क्या होगा सर? ये O माइनस वापस अंदर आएगा, तब लात मार के लीविंग ग्रुप को लीव करवा दिया जाएगा। तो इस केस में जो फाइनल प्रोडक्ट बनने वाला है वो फाइनल प्रोडक्ट क्या बनने वाला है? ये बन जाएगा R C double bond O C S three, और ये लीविंग ग्रुप यहां से लीव कर जाएगा। सर अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो कार्बन फिर से तैयार हुआ है ये कार्बन sp2 कार्बन, यानी सर एक, आ, मुझे ऐसा लगता है this is substitution, nucleophilic substitution reaction. हाँ बिल्कुल सही है sir, this is nucleophilic substitution reaction, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन सर ये जो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है वो एल्काइल हैलाइड्स के न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से कैसे डिफर करती है, आप समझिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट कहानी हो गई। सर एक एल्काइल हैलाइड की अगर आप यही रिएक्शन पढ़ रहे होते तो इस आर एक्स पर ये न्यूक्लियोफाइल अप्रोच करता, आपने पढ़ा था सर, बिल्कुल सही है, आपने बताया था कि जब ये न्यूक्लियोफाइल इस आर पर अप्रोच करता है तो एक्स यहां से लीव करता है। ऐसे में सर एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है। हाँ मुझे याद आ रहा है कि, अ, ट्रांजिशन स्टेट बनती है और उस ट्रांजिशन स्टेट में सर न्यूक्लियोफाइल आर पर जुड़ता चला जाता है और एक्स यहां से निकलता चला जाता है। This is my transition state, और इस ट्रांजिशन स्टेट को अगर और थोड़ा आगे बढ़ाया जाए तो समझ में यह आता है कि, अ, ये फाइनली एक्स यहां से निकल जाएगा और न्यूक्लियोफाइल जाके यहां जुड़ जाएगा। सर बिल्कुल सही कह रहे हैं, न्यूक्लियोफाइल यहां जाके जुड़ जाएगा और एक्स यहां से निकल जाएगा। सर यहां पर भी यही हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल ने लीविंग ग्रुप को सब्स्टिट्यूट किया, यहां पर भी न्यूक्लियोफाइल ने लीविंग ग्रुप को सब्स्टिट्यूट किया। अंतर क्या आ रहा है? अंतर यह आ रहा है कि जिस कार्बन पर अप्रोच हो रहा था वो जो कार्बन है हमारा वो है, अ, sp3, और जिस कार्बन पर आप, जिस कार्बन को आप अब ऑब्जर्व कर रहे हैं ये sp2, और जो फाइनली कार्बन तैयार हुआ वो फिर से क्या है, sp3। यानी मैं ये बताना चाह रहा हूं इन दोनों में जो साफ अंतर दिखाई दे रहा है वो इस बात का अंतर है कि, अ, जिस कार्बन पर अप्रोच होता है नॉर्मल वो sp2 था, ट्रांजिशन स्टेट sp3 बनती है और फाइनली वो कार्बन फिर से क्या sp2 बन जाता है। लेकिन जो हमने पहले सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन एल्काइल हैलाइड्स की पढ़ी थी उनमें अप्रोच sp3 पर होता है, ट्रांजिशन स्टेट sp2 बनती है और फिर से वो sp3 बन जाता है। सर यही एक अंतर है, sp3, sp2, sp3 and sp2, sp3, sp2। Sir they both are substitution reactions. इसको कोई मना नहीं कर सकता कि मैं इसको भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के नाम से जानता हूं, सिर्फ फर्क इतना है sir, this is normal nucleophilic substitution SN2 and this is substitution reaction जिसकी ट्रांजिशन है स्टेट टेट्राहेड्रन होती। तो ऊपर वाली जो रिएक्शन है this is SN2TH के नाम से जाने वाली, जो acids के डेरिवेटिव शो करते हैं। Sir this is ester, ester, amide, acid halide, anhydride. Sir ये सारे लोग न्यूक्लियोफाइल के सामने जब भी आते हैं सर वो पक्का substitution nucleophilic bimolecular tetrahedral mechanism follow करते हैं, and that is SN2TH। The difference between this SN2TH and SN2 is normal SN2 says attack on sp3, the transition state will be sp2 and finally you get sp3 carbon atom. लेकिन in the, uh, substitution reaction in, uh, acid derivatives, in that case attack on the sp2 carbon, the transition state will be sp3, finally it is again sp2 carbon. दोनों बातें सेम है, सिर्फ फर्क इतना है they both are nucleophilic substitution reaction, the difference in the transition state का हाइब्रिडाइजेशन, साइड ट्रांजिशन स्टेट का हाइब्रिडाइजेशन जिस केस में टेट्राहेड्रन होता है दैट इज एसिड डेरिवेटिव्स के केस में, उसको SN2TH के नाम से जाना जाता है।
तो अब अगर मैं रिएक्शन की बात करूं तो आपने देखा कि इस ग्रिग्नार्ड ने सबसे पहले ये काम करके ये बना दिया और इसके बारे में दुनिया जानती है। सर इसको कैसे छोड़ सकते हैं, ये ketone है और ketone ग्रिग्नार्ड से दोबारा रिएक्ट करता है, बात कई बार हो चुकी है। ketone ग्रिग्नार्ड से रिएक्ट करके टर्शरी अल्कोहल बनाता है, तो इसका मतलब ये हुआ ये ग्रिग्नार्ड फिर से ketone के कार्बोनिल सेंटर पर अटैक करके टर्शरी अल्कोहल फॉर्म कर देगा, बात खत्म हो जाएगी। यानी कि आपका जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा कुछ ऐसा। क्या बनने वाला है फाइनल प्रोडक्ट? फाइनल प्रोडक्ट बनेगा आर सी, एक कार्बन पहले से आ चुका है, एक कार्बन आपने और धक्का मरवा दिया और ये आपका बन गया थ्री डिग्री अल्कोहल। ये आपका फाइनल आंसर है। मुझे लगता है सब लोग इस बात से एग्री करेंगे और जो लोग समझदार हैं, जो पढ़ रहे हैं, उनको इस बात का आइडिया भी होगा कि सर हाँ मुझे याद आ रहा है कुछ करा तो ऐसा ही जाता था। समझिए बात, ये आपका थ्री डिग्री अल्कोहल। इसी बात को लेके अगर मैं सही से देखूं तो मेरा सवाल यही कहता है सर जैसे ही आपने ये एस्टर बनाया तो इस बात को कह चुके हैं आप, जैसे ही एस्टर बनेगा सर ये finally C S three M G B R के साथ रिएक्ट कर रहा है और इसके दो मोल को यूज कर रहा है, तो मुझे लगता है सर फाइनल आंसर बनाने में आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, बहुत आसानी से फाइनल आंसर तैयार किया जा सकता है। यहां पर तो ये सी एल रहेगा ही रहेगा, ऊपर सी है, ऊपर एक OH आ चुका है, एक मिथाइल ग्रुप आ चुका है, नीचे इस कार्बन पर टर्शरी अल्कोहल बनेगा और दो कार्बन जो है वो एस्टर वाले, ग्रिग्नार्ड वाले और आ जाएंगे। सर ये आपका फाइनल आंसर होगा। अगर आप देख पा रहे हैं तो मुझे जो सही आंसर दिखाई दे रहा है वो सही आंसर शायद अब बी दिखाई दे रहा है। एक बार सब लोग चेक करें, ऊपर वाले कार्बन पर OH है, मिथाइल है, बीच वाले कार्बन पर दो मिथाइल एक OH है, शाबाश, the answer will be B. एक अच्छा सवाल बनाया गया क्योंकि मुझे उम्मीद वैसे तो कम रहती है लेकिन मेंस वाले कभी-कभी थोड़ा सा हैरान करते हैं एक साथ एक से ज्यादा कॉन्सेप्ट पर सवाल पूछने के। हालांकि देखा जाए तो पहला कॉन्सेप्ट न्यूक्लियोफिलिक एडिशन से रिएक्टेड रिलेटेड था, this is a normal nucleophilic addition reaction, second is esterification and the third is again nucleophilic substitution reaction. तो ये इंपॉर्टेंट लगता है। उस न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में भी अगर आपने देखा हो तो पहला स्टेप तो सब्स्टिट्यूशन ही है। आप देखिए जरा ध्यान से, पहला स्टेप तो सब्स्टिट्यूशन ही है, ये न्यूक्लियोफाइल आया और लीविंग ग्रुप चला गया, लेकिन उसके बाद जो आप ये हरकत कर रहे हैं this is not substitution, क्योंकि अब आपके पास कोई लीविंग ग्रुप नहीं। ऐसे में जब ग्रिग्नार्ड के साथ ये रिएक्ट करेगा तो वो फिर से कौन सी रिएक्शन बन जाएगा, एडिशन रिएक्शन। बात समझ रहे हैं? तो अगर आपसे पूछे कि इस पूरे प्रोसेस में जो चार स्टेप्स इन्वॉल्व हैं या जो स्टेप्स इन्वॉल्व हैं उनमें कौन-कौन सी मैकेनिज्म्स इन्वॉल्व है, तो आप बताएंगे सबसे पहले भाई साहब आपने न्यूक्लियोफिलिक एडिशन किया है साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन करके, उसके बाद आपने एस्ट्रिफिकेशन किया है, एस्ट्रिफिकेशन के बाद आपने एस्टर तैयार किया और उस एस्टर पर आपने पहले स्टेप में तो सब्स्टिट्यूशन किया है और दूसरे स्टेप में फिर से न्यूक्लियोफिलिक एडिशन किया है। तुम समझदार होगे तो मेरी इस बात को समझ जाओगे, समझो, समझ के करोगे तो समझ में आएगा, नहीं तो तुम्हें लगेगा पता नहीं मास्टर क्या भौंक रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बहरहाल तो आप समझदार हैं तो समझने की कोशिश करिए, ये सारी बातें आपके मतलब की हैं, इस लेवल पर तैयारी करनी जरूरी होती है, नहीं तो पेपर आ, देखने में तो अच्छा लगता है लेकिन नंबर आते वक्त वो बुरा लगने लगता है। उसका रीजन बड़ा क्लियर है, खोखली तैयारी के साथ जाने सा जाने का कोई फायदा नहीं होता। ठीक, चलिए और आगे बढ़ते।
अगले सवाल की बात करते हैं। सर ये ठीक सवाल लग रहा है, आसान सवाल लग रहा है। इसमें आ, मैंने बचपन में देखा, मैं जानबूझ के ये वाले सवाल उठा के लाया हूं एक आध सवाल, क्योंकि मुझे पता है कि अब एनसीईआरटी को अगर देखें तो कैनिजारो रिएक्शन पर थोड़ा सा जोर तो दिया गया है, साथ ही साथ अगर और दिमाग लगाएं तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा सवाल जो है वो आ, आ, पूछे जा चुके हैं कैनिजारो रिएक्शन पर। तो अगर आप ध्यान से देखें तो ये मुझे कैनिजारो रिएक्शन दिखाई देती है because it this compound does not have any acidic hydrogen. और आपने अगर कंसंट्रेटेड एनएओएच का यूज कर रखा है तो मुझे ऐसा लगता है कि ये आदमी जो है ये ठीक रहेगा ये काम करने के लिए। तो आपने एनएओएच उठाया और एनएओएच का ओएच ने सबसे पहले धक्का मारने की कोशिश की। किस कार्बन पर सर? उस कार्बन पर जो मुझे लगता है धक्का मारना जहां आसान है। तो इसमें कोई शक नहीं है सर, हाइड्रोजन की वजह से ये लीस्ट हिंडर्ड कार्बन होगा, सर धक्का यहीं पड़ेगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं। यानी अगर आप मैकेनिज्म की बात करें तो मैकेनिज्म भी बनाई जा सकती है और नहीं तो जुगाड़ भी याद किया जा सकता। तो चलिए सबसे पहले मैकेनिज्म ही बना के मैं आपको दिखा देता हूं। मैकेनिज्म बहुत सीधी है, इसमें कहीं कोई झंझट नहीं है सर। ये पीएच है, ये सी डबल बॉन्ड ओ है, इस कार्बन पर आपने धक्का मारा तो इसका मतलब ये हुआ सर हाइड्राइड पहले से लगा था और ये आपने ओएच लगा दिया। नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा सर? नेक्स्ट स्टेप में दुनिया जानती है ये कैनिजारो रिएक्शन का सर रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होने जा रहा है, that is RDS. What is RDS? O minus वापस आएगा पाई बॉन्ड बनाने, तो कार्बन कहेगा क्या कर रहे हो, पांच डंडे बनाओगे हमारे। तो ऐसे में एक आदमी को लात मार के निकाला जाएगा। वो कौन होगा वो आदमी? सर ओएच होगा। आइए ओएच को निकालिए। वो कहेगा अजीब आदमी हो, अभी आए फिर चले गए, फिर आए फिर चले गए। इसलिए तो ये रिएक्शन रिवर्सिबल मानी जाती है। लेकिन कुछ नया क्या हो सकता है सर? नया ये हो सकता है कि जब ये अंदर आए तो हाइड्राइड को लात मार के यहां से बाहर निकाला जाए, यानी ओ माइनस अंदर और एच माइनस बाहर। तो वो जैसे ही वो एच माइनस बाहर निकल रहा होगा वो फौरन अंदर से आवाज आएगी हमारे पास आ सकते हैं, ये एच माइनस बगल के कार्बोनिल सेंटर पर अटैक कर देगा। And this is rate determining step of Cannizzaro reaction, जिसको आप हाइड्राइड ट्रांसफर कहते हैं। समझ रहे हैं बात को? अच्छा, अब जैसे ये बनेगा आप इसका फाइनल आंसर लिख सकते हैं। अब तो कुछ बचा ही नहीं सर। ये देखिए पीएच आ जाएगा, यहां पर ओ माइनस आ जाएगा, नीचे एच आ चुका था, यहां पर एच आ गया, इसके बगल में सी डबल बॉन्ड ओ और OH आ जाएगा। अब मुझे लगता है लास्ट स्टेप जो फास्ट स्टेप है उसमें क्या देखने को मिलता है, ये ओ माइनस इस ओ से कहेगा यार अपना हाइड्रोजन मुझे दे दो यार, अगर तुमने ये H plus निकाल के मुझे दे दिया तो मैं बड़ा एहसानमंद रहूंगा तुम्हारा। तो ये ओ क्या बोलेगा, अगर मैंने अपना H plus तुम्हें दे दिया तो मेरे ऊपर माइनस आ जाएगा, मैं तुम्हें बहुत गाली दूंगा। वो कहेगा नहीं नहीं तुम समझ नहीं रहे हो, एक बार सोच के तो देखो, अगर तुम्हारे ऊपर माइनस आ गया तो वो डबल बॉन्ड और रेजोनेंस स्टेबलाइज करेगा उसको, यानी ये negative charge EQ energy resonance से मस्त हो जाएगा, इसलिए ये हाइड्रोजन यहां से निकलकर ऊपर चली जाएगी। और इस परोपकार जिसको आप इंट्रामोलिकुलर या प्रोटॉन एक्सचेंज का नाम बोलते हैं, this proton exchange gives pH, ऊपर आ जाएगा OH, नीचे एक H आ चुका था और यहां C double bond O O minus. अगर आपने NaOH लिया है तो यहां Na plus आकर एक चुपचाप सॉल्ट बन जाए।
समझिए बात को। यानी फाइनल आंसर जो देखने को मिल रहा है वो फाइनल आंसर मुझे लगता है P H C H O H C double bond ये लग रहा है। समझिए बात। अब अब सर ये क्या सवाल आएगा कैनिजारो पर तो इतना ड्रामा करेंगे? नहीं नहीं यार, बड़ा सीधा है। OH माइनस ने जिस कार्बन, पहला स्टेप क्या था, OH माइनस अटैक करता है, तो OH माइनस जिस कार्बन पर अटैक करता है उस कार्बन पर सॉल्ट बनता है और उसका दूसरा कार्बोनिल ग्रुप जो होता है वो अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं, OH ने जिस कार्बन पर अटैक किया वहाँ सॉल्ट बना दीजिए और दूसरे कार्बन को अल्कोहल बना के जोड़ दीजिए। सर ये देखिए कितना आसान है, इस कार्बन पर अल्कोहल बन गया, दूसरे कार्बन पर सॉल्ट बन गया, आंसर आ गया, कुछ करने की जरूरत ही नहीं। यानी जब कभी भी कैनिजारो रिएक्शन हो और आप ये डिसाइड कर पा रहे हो कि OH माइनस किसी एक कार्बन पर अटैक करने जा रहा है, तो OH माइनस जिस कार्बन पर अटैक करने जा रहा है उसको सॉल्ट में कन्वर्ट कर दीजिए और दूसरे वाले आदमी को अल्कोहल बना दीजिए, आपका आंसर तैयार। क्लियर है? अगर मैं इस रिएक्शन के ऑर्डर की भी बात करूँ तो मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। इस रिएक्शन का जो ऑर्डर होगा वो सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन होगा, क्योंकि इंट्रामोलिकुलर कैनिजारो रिएक्शन जो होती हैं वो सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन होती हैं normally. So this is a normal Cannizzaro reaction जो कि एक सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन मानी जाएगी, जिसको ऐसे लिखा जा सकता है। This is normal second order Cannizzaro reaction. Intra Cannizzaro is second order. Intra अगर है तो आप second order reaction normal OH minus concentrations के साथ बात कर रहे हैं, और अगर आप इंटर कैनिजारो की बात कर रहे हैं तो आप थर्ड ऑर्डर रिएक्शन होंगे और नॉर्मल OH माइनस कॉन्सेंट्रेशंस की बात कर रहे हैं। अगर आप OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन को कुछ बढ़ाने की कोशिश करें तो ऐसे में सर आपका ऑर्डर एक एक यूनिट से बढ़ सकता। यानी नॉर्मल OH का याद कर लेते हैं, second order, third order. If you increase the concentration of OH minus, the next order will be intra will be third order and the inter will be fourth order, and that is a very unique reaction, fourth order reaction जो जनरली एग्जिस्ट शायद ना करके बराबर करती। ठीक, और आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए बड़ा खूबसूरत सवाल पूछा गया है, बड़ा अच्छा लग रहा है। इस तरह के सवाल जो है जेई के मेंस के पेपर में अब शुरू हो गए हैं, जेई के एडवांस में इस तरह के सवाल भी देखने को मिलते थे। हम ये नहीं कह रहे मुश्किल है, लेकिन कम से कम सोच साफ हो रही है। सोच साफ हो रही मतलब बच्चे को जो सोच के ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ानी शुरू की जाती है वो सोच दिखाई देती है कि बच्चे को शुरू से ये चीज समझाई जाती है कि हाइड्रोजन निकलेगा, एसिडिक हाइड्रोजन है, वो एसिडिक हाइड्रोजन ज्यादा है, वो एसिडिक हाइड्रोजन कम है। ये बिल्कुल शुरुआत से ही ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में स्टार्ट होती है। वही चीज यहां पर भी ये बात कर रहे हैं। ओईटी माइनस मुझे एक बढ़िया आदमी नजर आता है जो कि एक बढ़िया बेस की तरह बिहेव कर सकता है, और ये ओईटी माइनस एक ही बात बोलेगा कि भैया ऐसा है, मैं आपकी बात नहीं सुनूँगा, मुझे तो सिर्फ एक चीज है, मुझे एसिडिक हाइड्रोजन दे दीजिए, बात खत्म करिए, यहां माइनस आ जाए। अब क्या होगा सर, ये माइनस कुछ कुछ सर मुझे ये एल्डोल कंडेंसेशन भी जैसा लगता है और कुछ कुछ मुझे ये डीकमेंस कंडेंसेशन या क्लेजन कंडेंसेशन जैसा भी लगता है। हालाँकि क्लेजन एस्टर्स के कंडेंसेशन रिएक्शंस हैं, एस्टर की रिएक्शन है, लेकिन ठीक है सर, आप ये जैसे ही निगेटिव चार्ज आएगा, ये negative charge as a nucleophile इस कार्बोनिल सेंटर पर अटैक कर दे। जैसे ही आप इस कार्बन सेंटर पर अटैक करेंगे ये पाई बॉन्ड टूट जाएगा।
पाई बॉन्ड टूटते ही याद है ये वाली बात, एसिड का डेरिवेटिव ये एक न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है, तो reaction is S N two T H, so this is S N two T H. फिर क्या होता था सर, ये वापस लौट के आएगा, जैसे ये वापस लौट के आएगा तो क्या बनेगा, जैसे ये वापस लौट के आएगा ये ओ ई टी यहां से लीव कर जाएगा। तो जो मुझे पहला स्टेप आपका समझ में आ रहा है वो पहला स्टेप ये समझ में आ रहा है। क्या है आपका पहला स्टेप? पहला स्टेप में सर देखिए ऐसा इधर तो कोई छिड़खानी आप करिएगा नहीं, बिल्कुल नहीं करेंगे, चलिए ठीक है सर। ये आपकी फाइव मेंबर रिंग है, बहुत खूबसूरत। ये आपका सी एस थ्री है सर, यहां भी कोई छेड़खानी मत करिएगा, चलिए यहां भी कुछ नहीं करेंगे। उसके बाद सर अगर आप देख पा रहे हो तो यहां पर जहां पर आपने अटैक किया है उसको और बाकी सारे कार्बन्स को अगर आप देखें जोड़कर तो कुल मिला के देखिए आप एक दो, ये यहां जाके जुड़ेगा तो तीन चार पांच और छह। सर ये तो मुझे खूबसूरत सिक्स मेंबर्ड रिंग नजर आ रही है। हाँ बात तो आपकी ठीक है, एक सिक्स मेंबर्ड रिंग है जो यहां बनती हुई नजर आ रही है, ऐसे करके आ, कैसे कैसे बनेगी, आ, ये बनेगी सर ऐसे, एक सिक्स मेंबर्ड रिंग दिखाई देती है, एक दो तीन चार, और ये किसके साथ जुड़ेगी, ओहो ये एक आया, दो तीन चार पांच छह है, अभी हम इसको सीधा करके बना देंगे। तो ये सर एक सिक्स मेंबर रिंग नजर आती है, और इस सिक्स मेंबर रिंग को अगर आप ध्यान से देखें तो जिस कार्बन ने अटैक किया उस कार्बन के बगल वाला, यानी एक और ये, ये यहां पर आपका डबल बॉन्ड ओ है, बिल्कुल सही है। और जहां ये अटैक हुआ उस कार्बन पर अगर आप देखें तो उस कार्बन पर भी डबल बॉन्ड ओ है। सर ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, आप समझने की कोशिश करिए। और इसको देखते ही एक चीज समझ में आती है कि अगर इसको थोड़ा सुंदर बनाया जा सकता है, अगर इसको थोड़ा सुंदर बनाए तो सुंदर ऐसा बन जाएगा। ये फाइव मेंबर रिंग है सर, इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। इस फाइव मेंबर रिंग के एक कोने पर यहां पर मान लीजिए मिथाइल है और यहां पर एक सिक्स मेंबर रिंग बनाई जाए, ये एक सिक्स मेंबर रिंग है और इस सिक्स मेंबर रिंग के दूसरे कार्बन पर यहां पर डबल बॉन्ड ओ है, बिल्कुल ठीक लगता। इसको एक बार देख लेते हैं, क्या यही सही बना? हाँ बिल्कुल सही। अब ऐसे में ये पूछ रहा है कि भाई ये जो प्रोडक्ट बना है the number of chiral carbons कितने हैं, तो सर ये तो ठीक है, एक बार तुम लोग भी बना के जरूर देख लेना, कहीं ऐसा ना मैंने कुछ बॉन्ड गलत जोड़ दिया हो। ये जो नेगेटिव चार्ज है जब यहां से जाके जुड़ेगा तो सारा हिस्सा, सारे कार्बन रिंग का पार्ट बनेंगे, सारे कार्बन रिंग का पार्ट बनेंगे, एक डबल बॉन्ड ओ होगा जो ऊपर की तरफ भी है और एक डबल बॉन्ड ये, यानी कि एक डबल बॉन्ड और है जो हमें लिख लेना चाहिए, और वो डबल बॉन्ड कौन सा होगा, जो सिक्स मेंबर रिंग है उसके ऊपर वाला सा एक डबल बॉन्ड ये भी। तो अब जहां तक सवाल है कायरल कार्बन का, तो कायरल कार्बन भी दिखाई देते हैं, और वो कायरल कार्बन अगर आप देख पा रहे हैं तो एक कायरल कार्बन मुझे ये दिखाई देता है और एक कायरल कार्बन मुझे ये दिखाई देता है। सर मेरे पास दो कार्बन जो हैं वो कायरल, समझिए, बाकी सारे कार्बन ऐसे हैं जो या तो sp2 है या फिर सर sp3 तो है, लेकिन उन पर दो दो हाइड्रोजन लगे हैं। मैं इन सब चीजों को ध्यान नहीं रखता। मुझे एक ऐसा कार्बन दिखाई देना चाहिए था जो एक एसिमेट्रिक कार्बन है जिसको किसी भी तरह से दो टुकड़ों में बराबर बांटा ना जा सके। सर वो दो लोग ये दिखाई देते हैं। So this compound has two asymmetric carbon atom, chiral carbon atom. आगे बढ़ते हैं, बहुत ही आसान सवाल है और ये भी पूछा गया सवाल है। चलिए अच्छा, इस तरह के सवाल देख के सुकून मिलता है। हॉफमैन डिग्रेडेशन मेथड दुनिया जानती है sir, B R two K O H के साथ या B R two N O H के साथ देखने को मिलता है, जो कि aldehydes, सॉरी, जो अमाइड्स होते हैं उनमें एक कार्बन को डिग्रेड कर देता है, एक कार्बन को कम कर देता है, जिसे स्टेप डाउन प्रोसेस, जिसमें एक कार्बन कम हो जाता है। अमाइड्स जो सी ओ एन एच टू, ध्यान रखना अमाइड C O N H two वाला होना चाहिए। अमाइड तो बहुत सारे होते हैं सर, लेकिन ये वाला अमाइड ही रिड्यूस करता, यही वाला अमाइड ही कार्बन को छोड़ता है जब आप B R two K O H के साथ या B R two N O H के साथ रिएक्ट करते हैं। यानी finally it should be C H two, अगर यहां पर भी आर लगा दिया जाए तो this will be R N H two. समझिए बात, यानी R C O N H two R N H two में कन्वर्ट हो रहा है, उसके लिए स्पेसिफिकली यही ग्रुप होना चाहिए। मतलब मैं कई बार बोल चुका हूं, पता नहीं इस चीज की क्या इंपॉर्टेंस तुम्हारे लिए है, बट ये इंपॉर्टेंट है। This amide should be like this only. Amide तो और भी तरह का हो सकता है सर, अमाइड तो R C O N H three भी हो सकता है, यानी एन के आगे अगर दो एच की जगह एक एच हटाकर एक सी एच थ्री लगा दिया जाए, अमाइड तो वो भी है, लेकिन वो B R two K H के साथ प्राइमरी अमीन नहीं देगा। सर आप समझिए बात को, ये मैकेनिज्म ये कहती है, बाद में कभी बात करेंगे कि सर ये सी ओ एन एच टू का होना जरूरी है, वरना आप ये आर एन एच टू नहीं बना पाएंगे। चलिए खैर, तो जो हमें समझ में आ रहा है सर, ये तो बी आर टू के का क्लीमेंसन रिडक्शन दुनिया जानती है सर, ये जिंक अमलगम का खेल होता है और सब लोग इस बात से एग्री करेंगे कि ये सर जिंक अमलगम का खेल है। Cannizzaro reaction sir concentrated KOH के साथ और Reimer Tiemann reaction chloroform KOH के साथ कराई जा सकती है। बहुत खूबसूरत है सर। ए का आंसर थ्री है और बी का आंसर फोर है, ए का आंसर थ्री है, बी का आंसर फोर है। सर इसका मतलब ये हुआ आंसर ए और सी में से हो सकता है। अब अंतर आ रहा है, सी का आंसर वन होना चाहिए। बहुत बढ़िया सर, सी का आंसर वन है तो आंसर हमारा सी है। समझिए बात क्लियर है, बहुत आसान सवाल था, आगे चलते हैं। Which will have the highest enol content. देखिए वैसे तो इनॉल के लिए बोला जाता है डबल बॉन्ड और ओएच के बीच में एक इक्विलिब्रियम सेट हो रखा है कीटो और इनॉल के बीच में। वो कीटो और इनॉल के बीच में एक चीज समझ में आती है सर, कीटो ग्रुप काफी स्ट्रॉन्ग ग्रुप होता है सर। कीटो ग्रुप की बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी अच्छी खासी होती है, कहां इनॉल इनॉल के चक्कर में पड़े हैं, बड़ा मुश्किल हो जाएगा सर कीटो को तोड़ के इनॉल बनाना, कोई समझदारी की बात थोड़ी ना। इसीलिए कहा जाता है कीटो फॉर्म्स इनॉल फॉर्म से ज्यादा स्टेबल होते हैं। Generally keto forms enol form से ज्यादा स्टेबल होते हैं, कुछ केसेस अलग हैं, but keto forms enol form से ज्यादा स्टेबल होते हैं। क्यों? क्योंकि सर कीटो फॉर्म में कीटो ग्रुप जो होता है सीओ, वो काफी तगड़ी एनर्जी की रिक्वायरमेंट रखता है जब आप उसके डंडे को तोड़कर इनॉल बनाने की कोशिश करते हैं। तो सर ऐसे में आप क्या चेक करना है सर, ये तो सारे ही बेकार है सर, इनके क्या इनॉल होंगे सर, और वो भी दो दो तोड़ने सर, यहां दो तोड़ेंगे, यहां दो तोड़ेंगे, यहां दो तो यहां तो तीन तोड़ने पड़ेंगे सर। इसमें कुछ तो लालच होगा सर, तभी तो इनॉल बनेगा। और कुछ लालच है उन जगहों पर इनॉल कंटेंट थोड़ी बढ़ जाती है जहां इनॉल एरोमेटिक बनते हैं। यानी ऐसा है कि सर इस केस में अगर आप देखें तो इस केस का जो इनॉल कंटेंट बनाया जाएगा, इस केस का इनॉल कंटेंट जो हमें बनेगा वो इनॉल एरोमेटिक दिखाई देगा, और इसी वजह से ये थोड़ा सा ज्यादा भी देखने को मिलेगा। यानी कि अगर ये पूछा जाता है कि किस आदमी का इनॉल ज्यादा दिखता है, तो इन सब में सबसे ज्यादा इनॉल जो है वो आपको सी का ही दिखेगा because of aromatic nature. तो इसका मतलब ये हुआ this enol is aromatic, that is why enol content is more.
क्लियर है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। आ, ये भी एक अच्छा सवाल है, बढ़िया सवाल बनाया गया है। सबसे पहली बात तो उन्होंने जैसे ही एल आइसोमर लिखा तो आपको पहले ही समझ जाना चाहिए सर एल आइसोमर कहते किसको हैं, दुनिया जानती है सर। ऊपर से नीचे नंबरिंग करते वक्त क्या मतलब हुआ, ऊपर से नीचे नंबरिंग करते वक्त pure carbonyl group, obviously this is hydro, आप जो हमारे शुगर्स की बात कर रहे हैं, जो हमारे कार्बोहाइड्रेट्स की बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं ऊपर से नीचे नंबरिंग करते वक्त, इसका मतलब ये हुआ कार्बोनिल ग्रुप ऊपर होगा, उसी को प्रायोरिटी मिलती है। सर जो कार्बोनिल ग्रुप से सबसे दूर कायरल कार्बन है, उस सबसे दूर कायरल कार्बन पर अगर ओएच राइट साइड में है तो वो डी है, और OH लेफ्ट साइड में है तो वो एल। तो इसका मतलब ये हुआ सर एक चीज खत्म हो गई। ऊपर से नीचे गिरते वक्त अगर आपको OH राइट दिख गया, अरे सर दिख गया, हटाइए ये डी है। ऊपर से नीचे नंबरिंग करते वक्त OH राइट दिख गया सबसे दूर वाले कार्बन पर, ऊपर से नीचे नंबरिंग करते वक्त सबसे दूर वाला कायरल कार्बन कौन सा है सर, ये वाला, ये वाला और ये वाला और ये वाला। अगर OH राइट है तो उसको हटा दिए सर, वो डी होगा। चलिए ठीक है, तो इसका मतलब एल कौन कौन से बचे, ये दोनों। अच्छा आगे बढ़ते हैं, क्या क्या रहे हैं। जब आप, आप टॉलेंस टेस्ट की बात करते हैं तो पॉजिटिव क्यों नहीं देगा सर, टॉलेंस टेस्ट तो ये खूबसूरती हो ही होती है साहब की, ये खूबसूरती है, ये टॉलेंस टेस्ट देते ही देते लोग हैं। यानी ये CHO ग्रुप अगर आपने लगा दिया तो ये, अ, टॉलेंस टेस्ट आपको दे देंगे। फिर क्या होगा सर, जैसे ही आपको टॉलेंस टेस्ट मिलेगा और साथ में ये भी कह रहे हैं कि अब जो हमारा ए है जिसे आप C four H eight O four बोल रहे हैं वो एसिटिक एनहाइड्राइड से रिएक्ट कर रहा है, बिल्कुल है सर। ये तो अल्कोहल की टेंडेंसी होती है, अल्कोहल्स जो होते हैं वो एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ फिर वही S N two T H reaction के थ्रू एनहाइड्राइड्स फॉर्म करते हैं, यानी ये काम तो, अ, ब, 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 ये, ए, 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 एस्टर फॉर्म करते हैं, ये काम तो होना ही था। इसका मतलब ये हुआ सर ये जो OH ग्रुप है ये एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्ट कर सकता है। यानी मैं पहले अलग से ये बता दूं कि रिएक्शन क्या हो रही है, रिएक्शन, ओहो, रिएक्शन हो रही है कुछ ऐसी जिसमें ये OH ग्रुप और ये OH ग्रुप एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ, this is acetic anhydride. Acetic anhydride वो होगा जो एसिटिक एसिड में आग लगाने से बना होगा, दिस इज एसिटिक एनहाइड्राइड। तो जब आप OH ग्रुप के एसिटिक एनहाइड्राइड की रिएक्शन की बात करते हैं तो सब समझ में आता है, O इस कार्बन पर अटैक करता है, ये यहां से बाहर निकल जाता है। दिस इज अगेन, अगर मैकेनिज्म की बात करें तो this is again S N two T H mechanism, nucleophilic substitution bimolecular tetrahedral mechanism, because this is acid derivative and this is a nucleophile. यानी आंसर की बात करें तो आंसर बहुत खूबसूरत है, आंसर एकदम साफ दिखाई देता है। आंसर बनेगा O, O जाके जुड़ेगा CO के साथ, CO के साथ जुड़ जाएगा CS। समझिए बात को, यानी OH ग्रुप को OCOCH3 में कन्वर्ट कर रहे हैं आप, C OH group OCOCH3 में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये बड़ा ठीक है सर, अगर C H OH group OCOCH3 में कन्वर्ट हो रहा है तो वैसे अगर थोड़ा सा देखें तो बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल बन सकता है। इस पूरे खेल में कितने, अ, मॉलिक्यूलर वेट का इंक्रीमेंट हुआ, आप समझिए जरा। तो एक H को आपने कम कर दिया और इस बचे हुए COCH3 को अगर आप देखें तो इस पूरे COCH3 का वेट कितना आना चाहिए, कार्बन आपका, अ, 2 हो गए तो ये 24 हो जाएगा सर, ऑक्सीजन आपका 16 है और 3 आपके पास हाइड्रोजन है, तो ये मेरे ख्याल से 43 आ रहा है।
यानी कहने का मतलब ये हुआ एक एच हटकर जब आप COCH3 लगाते हैं तो 43 का वेट इसका 43 है, एक एच कम हो रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ सर 43 में से एक और माइनस कर दीजिए तो फाइनली 42 वेट गेन है सर। यानी मेरे कहने का मतलब है इस पूरे खेल में, जो यहां से यहां जाने वाला खेल है, इस पूरे खेल में जो वेट गेन होता है वो 42 का होता है। अब ये तुम समझ लेना बात को, अगर कभी तुम्हें इस सवाल से रिलेटेड फायदा लगे, वेट गेन इज 42 यूनिट्स, समझिए बात। यानी मैं ये कहना चाह रहा हूं कि एक OH को OCOCH3 में कन्वर्ट करने से आपको 42 का गेन मिलता है। सोचो कितना अच्छा सवाल है। एक हाइड्रो, एक, एक, एक कार्बोहाइड्रेट है जिसमें न जाने कितने OH ग्रुप लगे हैं। आपसे पूछा जा रहा है कि जब वो एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्ट करता है तो वेट गेन 84 का होता है। तो हम समझ जाएंगे एक OH होगा तो दो, 42 का गेन होगा, दो होंगे तो 84 का गेन होगा। खेल खत्म हो गया सर। अब तो बहुत समझ में आता है, you have two OH group in your molecule. बहरहाल जो भी है आगे बढ़ते हैं। यहां पर दिखाई दे रहा है कि सर अगर आपने एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन, एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन की तो आपको ट्राई एसीटेट डेरिवेटिव मिलेगा। ट्राई एसीटेट कैसे मिलेगा सर? इसका मतलब तीन OH ग्रुप है और वो OCOCH3 में कन्वर्ट हो रहा है, और है भी सर, देखिए ना, ये भी OCOCH3 बन जाएगा, ये भी OCOCH3 बन जाएगा और ये भी OCOCH3 बन जाएगा, बिल्कुल सही है। ऐसे यहां पर भी सर ये भी OCOCH3 बन जाएगा, ये भी OCOCH3 बन जाएगा और ये भी OCOCH3 बन जाएगा, बिल्कुल सही है सर। अभी भी आंसर दोनों हो सकते हैं। चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब क्या करना है सर? अब वो ये कहना चाह रहा है कि भाई इन दोनों में मुझे ये बताइए कि जो हमारा रिएक्शन है ए, वो ऑप्टिकल एक्टिव कंपाउंड बनाएगा जब वो बी से रिएक्ट करेगा, और ऑप्टिकली इनएक्टिव बनाएगा, ऑप्टिकल एक्टिव कंपाउंड बी बनाएगा जब वो B R two K O H, B R two, water से रिएक्ट करेगा, ब्रोमीन वाटर से, और ऑप्टिकल इनएक्टिव बनाएगा जब वो एच एन ओ थ्री से रिएक्ट करेगा। मैं समझ गया सर, ऑप्टिकल इनएक्टिव सिर्फ तभी बन सकता है जब उसके अंदर प्लेनो सिमेट्री मिल जाए, that is a meso compound. Sir confirm हो गया, ये नहीं हो सकता, क्योंकि जब आप बी आर टू वाटर से, ब्रोमीन वाटर से रिएक्ट करते हैं तो ये जो सी एच ओ ग्रुप है ये कन्वर्ट हो जाता है B R two H two O के साथ रिएक्ट करते ही ये कन्वर्ट हो जाता है सी ओ एच में। अब आप देख लीजिए जैसे ये COH बना, नीचे CH2OH है, that will be optical active because कहीं पर भी प्लेनो सिमेट्री नहीं। लेकिन अगर यही रिएक्शन आपने HNO3 के साथ कराई जो कि एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वो इसको तो COH बना ही देता है, साथ में इसको भी COH बना देता है। जरा समझिएगा बात को। अब ये भी COH बन गया, अब क्योंकि ये दोनों COH बन गए, now you have a plano symmetry. जैसे ही आपको प्लेनो सिमेट्री मिलेगी वो कंपाउंड ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा। सर बिल्कुल साफ समझ में आता है, now we have a plano symmetry. और जैसे ही हमें ये प्लेनो सिमेट्री मिली, now this compound will be a meso compound, और मीजो कंपाउंड होते ही ऑप्टिकल इनएक्टिव। तो इसका मतलब ये हुआ जो सही आंसर मिलता है वो मुझे ए ही मिलता है, क्योंकि ए के अंदर वो सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो हम डिफाइन कर सकते हैं। चलिए और आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट सवाल क्या कहता है? नेक्स्ट सवाल कहता है, बड़ा आसान सवाल, बहुत बार पूछ चुके हो भाई साहब। साइक्लोहेक्साइल अमीन जो है when treated with nitrous acid, बस यहीं यहीं पर इसके अंदर थोड़ी सी अच्छाई है और उसके बाद थोड़ा सा पुरानी बातों को लिंक कर रहा है, कुछ जानना चाहता है। यानी मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो कंपाउंड जो इन्होंने साइक्लोहेक्साइल लिया है वो साइक्लोहेक्साइल अमीन जो है वो देखने से ऐसे लगती, बस खत्म हो गया। ये साइक्लोहेक्साइल अमीन, इसका जब आप नाइट्रस एसिड से रिएक्शन कराते हैं एच एन ओ टू के साथ, तो हम जानते हैं प्राइमरी अमीन्स जो हैं वो अगर आ, कुछ ना दिया जाए तो एलिफैटिक प्राइमरी अमीन्स जो होती हैं वो अल्कोहल्स में कन्वर्ट हो जाती हैं। एरोमेटिक प्राइमरी अमीन जो है वो डायजोनियम आयन बनाती है because of stability of diazonium ion in that case due to resonance. तो यहां पर क्या हो रहा है सर, ये आपका प्राइमरी अमीन है सर, ये प्राइमरी अमीन जो है आपको अल्कोहल बना के दे दी कि आप खेल लीजिए अब इसके साथ। अब खत्म हो गया सवाल। जैसे जैसी अल्कोहल बनाएंगे आपने पीसीसी डाल दिया, हम जानते हैं सर अल्कोहल पीसीसी के साथ एल्डिहाइड ketone में कन्वर्ट कर देता है, तो ये वाला जो अल्कोहल है वो पीसीसी लेके आ गए, आपने ये ketone तैयार कर लिया, बस अब आपको जो खेलना खेल लीजिए। उसके बाद तो आपने डाइल्यूट एनओएच डाल दिया, क्यों डाला सर आप जानते हैं ये काम एल्डोल का है। अब इसके बाद एल्डोल कंडेंसेशन होगा और ये आदमी बड़े खूबसूरत तरीके से एल्डोल कर सकता है और इसके एल्डोल का फाइनल प्रोडक्ट आप बना सकते हैं। आफ्टर हीटिंग आप alpha beta unsaturated carbonyl compound तैयार करते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर हीटिंग है, व्हेन क्यू इज हीटेड, तो अगर एक चीज तो क्लियर है, अगर हीटिंग है तो answer will be alpha beta unsaturated carbonyl compound. तो जो थोड़ा भी बच्चा समझदार है वो पहले ऑप्शन को गलत कर देगा, जो थोड़ा और समझदार है वो इसको भी गलत कर देगा, because हीटिंग हो रही है तो किसी भी सूरत में अल्कोहल नहीं होगा, डिहाइड्रेशन के बाद एक एल्कीन बनेगी। वो जोड़ा और समझदार हुआ तो वो इसको भी गलत कर देगा, और जो सबसे ज्यादा समझदार होगा कहेगा अरे वाह बहुत बढ़िया, this is alpha beta unsaturated carbonyl compound, वो इसी को टिक कर देगा, this is alpha beta unsaturated carbonyl compound. So final answer will be this via aldol condensation, यानी इसका आपको एल्डोल करना है और इंटरमॉलिक्यूलर एल्डोल करना है और इस एल्डोल से आपको फाइनल आंसर बड़ी आसानी से ये देखने को मिल सकता है। क्लियर है? ये कर लोगे इसका एल्डोल? हाँ बिल्कुल बिल्कुल करा जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है। तो जैसे ही आप OH माइनस डालेंगे, ये OH माइनस यहां से एसिडिक हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन निकाल ले, अल्फा हाइड्रोजन निकालते ही सर यहां नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और ये नेगेटिव एज ए न्यूक्लियोफाइल यहां जाके जुड़ जाएगा, बस खत्म हो गया। तो अगर आप देखें तो आपको फाइनली क्या देखने को मिलेगा, ये तो था ही डबल बॉन्ड ओ, ठीक, और ये जाके जुड़ गया इस कार्बन से, तो इसका मतलब ये हुआ ये जाके जुड़ गया इस कार्बन से, बहुत बढ़िया, ये ऐसे करके जुड़ गया और यहां पर आ गया OH। Now this is alpha beta. Aldol का प्रोडक्ट हमेशा without heating beta hydroxy carbonyl compound ही बनता है।
अगर आपने इसकी हीटिंग की तो हीट करके वाटर निकलेगा और तब जो आंसर बनेगा वो बनेगा alpha beta unsaturated carbonyl compound. तो अल्फा बीटा पर अनसैचुरेशन आ जाएगा, this is alpha beta unsaturated carbonyl compound, alpha beta, so this is alpha beta unsaturated carbonyl compound. खत्म कर लेंगे, बड़ा आसान। और आगे बढ़ते हैं। अब ये भी अच्छा सवाल बनाया गया है जिसमें ये पूछना चाह रहे हैं कि भाई ये बताइए, आ, ये जो दिया गया ये है कौन? तो मैंने कहा भाई देख के बड़ा क्लियर है, ये आपका ग्रिग्नार्ड है। और ये ग्रिग्नार्ड एक ऐसा ग्रिग्नार्ड है जिसमें यहाँ पर भी माइनस है और यहाँ पर भी माइनस, समझते हो बात को आप, यानी यहाँ ये वाली site as a base behave कर सकती है और एज अ न्यूक्लियोफाइल बिहेव कर सकती है, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ, हालाँकि हम सब जानते हैं कार्बन और मेटल का बीच का जो बॉन्ड है वो हाईली पोलर कोवेलेंट होता है, this is not ionic bond. Magnesium और ब्रोमीन का तो आयनिक है, बट मैग्नीशियम और कार्बन का जो बॉन्ड है वो polar covalent, polar covalent bond, ठीक। अब होगा क्या सर, ये वाला कहेगा चलिए तो बहुत अच्छा है, मैं ऐसा करता हूं इस आदमी को नीचे ही खड़ा कर देता हूं, तो ये आ जाएगा आपका सी, ये आ जाएगा आपका सी, और इन दोनों सी पर ये माइनस, बाकी एमजीबीआर लगा है। होगा क्या सर, ये यहां अटैक करेगा, ये बाहर निकल जाएगा, ये यहां अटैक करेगा, ये बाहर निकल जाएगा। तो सर ये तो बड़ा खूबसूरत आंसर बन गया। अगर आप ध्यान से देखें तो एक कार्बन ये है, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये। Sir this is a five carbon ring, ठीक है बिल्कुल सर, फाइव मेंबर रिंग, और उस फाइव मेंबर रिंग के एक कोने पर ओएच होगा, दूसरे कोने पर ओएच होगा, और इन दोनों ओएच के साथ दो सी एस थ्री लगे होंगे। सर मुझे तो साफ दिखाई देता है आंसर ए बनेगा। आप इसको चेक कर लीजिए, हाइड्रोलिसिस के बाद आपको फाइनल आंसर ए ही देखने को मिलना चाहिए, क्योंकि जिस कार्बन पर ओएच है उसी कार्बन पर सी एस थ्री, आप समझ पा रहे हैं? तो इसका मतलब ये हुआ सर यही एक ऑप्शन है जिसमें ऐसा दिखाई देता है, इसको टिक कर देंगे। नॉर्मल रिएक्शन है, अब फिर वही है, this is nucleophilic addition reaction. चलिए और आगे बढ़ते हैं। ये तो वही सवाल है जो अभी किया गया था जिसमें कह रहे हैं कि आ, ये साइक्लोहेक्सेनोन OH माइनस के साथ हीट, इसका तो आंसर भी आपको पता है, अभी हमने बनाया था, फटाफट लिख लेते हैं। आ, ये देखिए आपका सवाल, और कितना बढ़िया रिपीट मार देते हैं। ये ये आ गया डबल बॉन्ड और ये आ गया आफ्टर हीटिंग ये। अब आप जानना क्या चाहते हैं, number of pi electrons present. Sir pi electrons की बात है, दो यहां है, दो यहां है, चार पाई इलेक्ट्रॉन्स होंगे। बड़ा आसान सवाल। पाई बॉन्ड्स की बात करता तो हम दो लिख देते, you have two pi bonds. Pi electrons की बात कर रहे हैं, you have total four electrons. Clear? चलिए और आगे बढ़ते हैं। The number of stereoisomers form P H C O, यानी मुझे इसके स्टीरियो आइसोमर्स बनाने हैं। अब P H C double bond O C H O H P H, इसकी बात कर रहे हैं। आ, जब एच सी एन से रिएक्शन होगी तो, चलिए ठीक है सर, आ, यही है क्या? नहीं सर गड़बड़ हो गया, यहां सी एन है, आ, यहां पर सी एन है, चलिए ठीक है सर, तो यहाँ सी एन ले लेते हैं, यहाँ है आपका पी एच और ये है आपका सी एन। ये अब इसकी रिएक्शन जब आप एच सी एन के साथ कराएँगे, अरे तो फिर सर ये तो कोई नई बात तो नहीं है, अगर आप इसकी रिएक्शन एच सी एन के साथ कराते हैं तो ये तो पुरानी कहानी है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। एच सी एन के साथ जब आप इसकी रिएक्शन कराएँगे तो सर ये साइनाइड इस न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन को अंजाम देगा और मुझे लगता है जो शक्ल दिखाई देगी वो शक्ल दिखाई देगी कुछ ऐसी, पी एच सी, अभी मैं ऐसे ही बना रहा हूं, ओ एच इधर आ जाएगा सी एन, फिर यहां पर यही है, यहां ओ एच है, इधर आ जाएगा सी एन और ये आपका पी एच। सर ये तो सर इसमें तो बात समझ में आती है कि अगर आप सही से देखें तो सर ये आपका एक, अ, पीएच है, इधर भी मान लीजिए आपका पीएच है, एक तरफ OH है, एक तरफ सीएन है, एक तरफ OH है, एक तरफ सीएन है, तो सर एक आपका आइसोमर ये बन सकता है। और ध्यान से देखें तो ये पीएच है, एक तरफ OH है, एक तरफ सीएन है, एक तरफ सीएन है, एक तरफ OH है और ये आपका पीएच है। और दिखाई दे रहा है कि सर ये जो आपने बनाया है दिस इज ऑप्टिकली एक्टिव। क्यों? क्योंकि सर इसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री या सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है। तो ऐसे में सर इसकी एक मिरर इमेज भी बनेगी जो आपको बनानी पड़ेगी। पीएच इधर है, एक तरफ OH है, एक तरफ सीएन है, एक तरफ सीएन है, एक तरफ OH है और ये आपका पीएच। यानी ये जो मिरर इमेज आपने बनाई है ये दोनों एक दूसरे के एनांशियोमर्स होंगे जो कि ऑप्टिकली एक्टिव होंगे। यानी कुल मिला के बात करें तो एक आदमी ऐसा दिखता है जिसके अंदर हमें, आ, centre of, uh, sorry, plane of symmetry दिखाई देती है, वो ये इसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री है, इसलिए ये साहब हमारे, अ, मीजो कंपाउंड माने जाएँगे। This is optically inactive. So total stereo isomers की अगर बात करें तो you have 3 stereo isomer, जिसमें एक ऑप्टिकल इनएक्टिव मीजो है और बाकी दो एक दूसरे के एनांशियोमर्स हैं। और आगे बढ़ते हैं, आप, आप isobutyraldehyde on reaction with formaldehyde and K two C O three. देखिए कल भी मेरी बात हुई थी, आप के टू सी ओ थ्री के बारे में पहले भी बात कर चुके हैं, आप बिल्कुल मत घबराइएगा। कार्बोनेट आयन जनरली कई बार देखने को मिल चुका है। कार्बोनेट आयन जब भी देखने को मिलेगा आप समझ जाइएगा ये एक्चुअली बेसिक नेचर देने की कोशिश कर रहे हैं, दिस इज अ बेस। हाँ, हालाँकि बहुत मजबूत बेस की बात नहीं कर रहे हैं, बट ये बेस की तरह बिहेव करेगा। बेस की तरह बिहेव करेगा तो बहुत ज्यादा संभावनाएँ हैं, जहां जहां आप एल्डोल कैनिजारो किया करते थे वहां पर कुछ कुछ चीजें इससे लिंक होने लगेंगी। तो अगर मान लीजिए आप ये कहते हैं कि K two C R two, K two C O three लिया गया है, तो जो आइसोब्यूटरल्डिहाइड है इसके पास एक एसिडिक हाइड्रोजन है, हमें लगता है ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है sir, this is normal aldehyde, normal aldol condensation. तो अगर आप देखें तो अब सबसे पहले एल्डोल होगी फॉर्मल्डिहाइड के साथ, फिर वो, अ, कंपाउंड ए बनाएगी और ए, अ, केसीएन से रिएक्ट करेगा और जो हाइड्रोलिसिस के बाद आपको सी बना के दे देगा। तो ठीक है सर, अब ये अच्छा सवाल, आसान सवाल लगता है। इसमें, अ, सबसे पहले आइसोब्यूटरल्डिहाइड ले लिया जाए and that is C H three C C H three H C double bond O. So this is isobutyraldehyde.
इसकी रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड के साथ करा रहे हैं OH माइनस की प्रेजेंस में, क्योंकि OH माइनस आपको कहां से मिलेंगे सर? कार्बोनेट आयन से आपको OH माइनस मिलेंगे, बिकॉज कार्बोनेट आयन हाइड्रोलिसिस के बाद OH माइनस ही बनाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ सर OH माइनस जो होंगे ये OH माइनस सबसे पहले एसिडिक हाइड्रोजन निकाल लें, और जैसे ही OH माइनस एसिडिक हाइड्रोजन निकालेंगे यहां कार्बन आयन बनेगा। और यही तो एल्डोल की खूबसूरती है कि जैसे ही ये कार्बन आयन बनेगा ये फॉर्मेल्डिहाइड पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के बारे में सोचेगा, तो ये C माइनस फॉर्मेल्डिहाइड पर धक्का मारेगा और ये बॉन्ड जुड़ जाएगा। And this is nucleophilic addition again. तो अल्टीमेटली क्या बनेगा? अल्टीमेटली जो दिखाई दे रहा है वो क्या होगा? C S three, C, C H three, बाद में इधर आ गया सी एच ओ, और इसी कार्बन पर आपने जोड़ दिया C H two O H. Sir आप यहां तक पहुंच जाएंगे। फर्दर अगर आप ये जानना चाहते हैं कि एच सी एन के साथ आपको रिएक्ट करवाना है तो मुझे कोई एतराज नहीं है, आप एच सी एन से बिल्कुल रिएक्ट कर सकते हैं। अगर आप एच सी एन के साथ रिएक्शन करना चाहें तो आप एच सी एन से रिएक्शन जब करेंगे तो सर ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होगी जो हम पहले भी देख चुके हैं। यानी जो समझ में आता है वो ये आता है कि ये जो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन एडिशन रिएक्शन है वो फाइनली क्या प्रोडक्ट बनाएगी, वो जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा C S three C C S three, इधर आ जाएगा सी, इधर आ जाएगा ओ एच, और साइनाइड जुड़ने के बाद ये साइनाइड आ जाएगा, और यहां से आ गया आपका सी एच टू और ये आ गया आपका ओ एच। सर यहां तक पहुंच जाएंगे। हाइड्रोलिसिस के बाद आप स्टेबल प्रोडक्ट बनाते हैं, तो चलिए मुझे जो लगता है हाइड्रोलिसिस के बाद जो स्टेबल प्रोडक्ट बन सकता है वो एक एस्टर होना चाहिए। ध्यान से देखें तो ये आ जाएगा C S three C C S three, इधर जाके लग गया सी एच टू ओ एच, और इधर जाके लग गया आपका सी एच, इधर ओ एच है और इधर आपका C double bond O O H है, ये C double bond O O H. Sir ये तो अगर आप हाइड्रोलिसिस के बाद स्टेबल प्रोडक्ट की बात करते हैं तो जो समझ में आता है वो ये है कि एक तरफ से H और एक तरफ से OH, यानी एक तरफ से H और एक तरफ से OH हटाकर आप एक खूबसूरत एस्टर तैयार कर सकते हैं। That is stable product no doubt. यानी फाइनल जो आंसर बनने जा रहा है वो क्या बनने जा रहा है, C S three C C H three, इधर आ जाएगा सी एच ओ एच, इधर आ जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ और इधर आ जाएगा ओ सी एच टू जो कि इसके साथ जुड़ा होगा। So this will be a five membered ring. अगर आप ध्यान से देखें और थोड़ा सा अपने आप समझने की कोशिश करना और एक बार आंसर भी मैच करने की कोशिश करना। आंसर अगर आप देखते हैं तो आंसर क्या बन रहा है सर, आंसर ये आ रहा है। एक बार आपको आंसर जो है अपना मैच भी करना पड़ेगा। तो ये लग रहा है this will be a five membered ring. एक फाइव मेंबर्ड रिंग पर आपके सीओ ग्रुप के बगल में OH होगा, तो अब देख लीजिए, अब जो भी आंसर टिक करना है तो वो एक बार चेक कर लेते हैं। तो मुझे लगता है कि आ, इसमें OH का भी एक फाइव मेंबर रिंग, या थोड़ा सा अपने आप चेक कर लो, है ना। तो ये आ, एक कार्बन है जिस पर बगल में OH लगा है और उसके बगल में O लगा है। तो इसको ज़रा चेक करें तो एक कार्बन है जिसके बगल में OH लगा है, उसके बगल में O लगा। मुझे लगता है कि शायद ऑप्शन जो है ये वाला ही सही हो रहा है, क्योंकि अगर ध्यान से देखें तो दो दो सी आपको एक ही कार्बन पर लगे हुए मिल रहे हैं जो कि यहाँ नहीं है। तो एक बार चेक कर लेते हैं, दो सी, हाँ बिल्कुल सही है, तो दो सी एक ही कार्बन पर लगे मिल रहे हैं, तो जो answer should be, it should be C. अच्छा सवाल बनाया गया। तो इसमें थोड़ा सा वही है कि सर इसमें कई चीजें इंक्लूड कर दी उन्होंने, एल्डोल भी कर डाला, एल्डोल के बाद न्यूक्लियोफिलिक एडिशन भी कर डाला। और मैं तुम लोगों को सजेस्ट कर रहा हूं जो बच्चे अप्रैल का अटेम्प्ट देने जा रहे हैं वो रिएक्शंस के बारे में ये सोच के जाएं कि हो सकता है कि किसी सवाल में या एक से ज्यादा सवालों में आपको एक से ज्यादा रिएक्शंस को इन्वॉल्व करना पड़े, लेकिन फिर इसका मतलब ये नहीं है कि वो कर नहीं सकते, वो सवाल ईजी होंगे, बट वो आपसे एक ही सवाल में तीन चार बातें जानना चाहता है, पुरानी बातें भूल जाते हैं। पुरानी बात क्या थी सर, वो सीधे सीधे पूछता था एचसीएन का एडिशन कहां अच्छा होगा कहां खराब होगा, लेकिन अब शायद वो एचसीएन के एडिशन को भी यूज करता है, हाइड्रोलिसिस को भी यूज करता है, फिर एस्टरिफिकेशन को भी यूज करता है। सर तमाम चीजें यूज कर रहा है, एल्डोल भी यूज कर रहा है एक ही सवाल में, लेकिन सिंपल, मुश्किल नहीं। वो आईआईटी का पैटर्न को फॉलो कर रहा है, वो एडवांस लेवल के पैटर्न को फॉलो कर रहा है, लेकिन एक सरल भाषा में फॉलो कर रहा है। और यही आजकल एडवांस का भी पैटर्न रह गया है। सर यही पैटर्न तो एडवांस था, इसलिए तो एडवांस मुश्किल लगता था क्योंकि वो एक सवाल में एक से ज्यादा कॉन्सेप्ट को यूज करता था। सर अब यही काम मेंस वाले भी कर रहे हैं, लेकिन फर्क अब भी एक ही है। सर ये वाले जो सवाल मेंस में आ रहे हैं या मेंस में पूछे जाते हैं, इनमें बहुत ज्यादा अलग टेक्निक नहीं लगती सर। इनमें अगर आप समझदार हैं तो आप धीरे धीरे अगले अगले स्टेप में जाते जाएंगे जाते जाएंगे और आपको अपने आप इसका आंसर देखने को मिलेगा। चलिए ठीक, और आगे बढ़ते हैं, फटाफट अगले सवाल पे आते हैं। सर ये बड़ा अच्छा एसिड का सवाल है। एसिड SOCl2 के साथ रिएक्ट करेगा, उफो कितनी बार बताया जाए सर, सारी दुनिया जानती है सर ये हेलोजिनेटिंग रिएजेंट है, ये हेलोजिनेटिंग रिएजेंट OH की जगह Cl लगाने का काम करता है। तो सर इसका मतलब ये हुआ जो हमारा A बनेगा वो CH3COCl बनेगा। बहुत बढ़िया। A benzene AlCl3 O4, इसको देखते ही समझ में आ जाता है सर आप फ्रीडल क्राफ्ट को बुलाना चाहते हैं। This is Friedel Craft acylation reaction, यानी सबसे पहले benzene Friedel Craft acylation reaction show करेगी और इस फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन से आपको सबसे पहले जुड़ा हुआ यह आदमी मिल जाए। बहुत बढ़िया। अब आप क्या जानना चाहते हैं सर? आप HCN के साथ, उफ, कुछ कुछ नहीं करना चाहते हैं सर, आप HCN के साथ वही न्यूक्लियोफिलिक एडिशन कितनी बार करवाएंगे सर, वही न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करेंगे। सब कुछ होने के बाद आपका आंसर बनेगा एक OH, एक CN और एक आपका CH3 जो पहले से रहा होगा। आ, आंसर बहुत सीधा है, शायद यही लग रहा है। क्लियर है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। आ, वो कह रहा है कि इनमें से कौन सा आदमी डीएनपी टेस्ट देता है। This is two four dinitrophenyl hydrazine. ये टू फोर डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्रेजीन जब डी आप, आप किसी से रिएक्ट करता है तो येलो क्रिस्टल्स बनाता है, और वो साफ येलो क्रिस्टल्स जो हैं सिर्फ तभी बनते हैं जब आप प्योर कार्बोनिल कंपाउंड के साथ रिएक्ट करें। यानी this is actually DNP, dinitrophenyl hydrazine, this is DNP test. और ये डीएनपी टेस्ट देने वाले जो होते हैं वही खूबसूरत लोग होते हैं जिनको प्योर कार्बोनिल कंपाउंड कहा जाता है। और मैं कई बार बोल चुका हूं, ये मेरी लैंग्वेज समझा करो, ये प्योर कार्बोनिल कंपाउंड सिर्फ दो ही होते हैं, एक एल्डिहाइड और एक ketone. तो इनमें से जो आपको प्योर कार्बोनिल कंपाउंड लगे आप उसको टिक कर दीजिएगा, क्योंकि यही वो आदमी है जो हमारा डीएनपी टेस्ट पॉजिटिव देगा। और आगे बढ़ते हैं।
आ, इसमें भी अच्छा सवाल बनाया गया, this is inter aldol condensation. ये अच्छा सवाल लगता है इंटर एल्डोल, ये पूछा गया सवाल नहीं है तो आ, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैंने देखा इंटर एल्डोल पर तो सवाल बनते हैं, इंट्रा एल्डोल पर सवाल जनरली एडवांस लेवल पर बना करते हैं। तो बहुत ज़्यादा संभावनाएँ हैं कि क्योंकि चीज़ों की मिक्सिंग चल रही है तो बहुत ज़्यादा संभावनाएँ हैं कि आपको इंटर एल्डोल पर भी सवाल देखने को मिले। तो अगर आप देखें तो बहुत सीधा सवाल है सर, बेस आपने डाल रखा है, बेस का काम एसिडिक हाइड्रोजन को निकालने का है। तो अब देखो मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रहा हूं, ये काम तुम्हारा है। तुम्हारा क्या है सर, एसिडिक हाइड्रोजन यहां से भी निकल सकती है, यहां माइनस आ सकता है, यहां आ सकता है, यहां आ सकता है। अब वो सब तुम्हें समझना है। एक ही ऑप्शन सही है, बल्कि दो ऑप्शन सही है। एसिडिक हाइड्रोजन यहां से निकल सकती है, माइनस आ सकता है और ये माइनस नीचे जाके अटैक कर दे, एक ऑप्शन ये है। और मैं दूसरा ऑप्शन और बता रहा हूं, हालांकि दोनों बातें सेम है। वो क्या है सर, एसिडिक हाइड्रोजन यहां से निकल जाती और वो जाके यहां अटैक कर देता, सर ये भी पॉसिबल। और तुम्हें ये देखने से अलग लग सकता है, but they both are same, both are same, क्योंकि दोनों ही की वजह से दोनों रिंग सिक्स मेंबर्ड बनेंगे। आप ये अपने आप चेक कर सकते हैं, तो इसमें कोई लड़ाई दंगा नहीं, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ सर बड़ा आसान सवाल हो गया, ऊपर वाले को लेते ज्यादा सिमेट्री सा अच्छा सा लगता है, माइनस यहां अटैक कर देगा तो ये दो सिक्स मेंबर रिंग बन जाएंगी, खत्म हो गया सवाल। अरे वाह, ये तो बड़ा आसान है सर, ये तो बड़ा सीधा सवाल लगता है कि आपने बीच में कार्बनाइन बनाकर यहां अटैक कर दिया तो ये डबल बॉन्ड ओ है, जैसे ये कार्बनाइन यहां अटैक करेगा सर यहां ओएच आ जाएगा और ये आपस में जुड़ जाएंगे। अगर आपको आग आग वाग लगानी है तो यहां आग लगा सकते हैं, हम पढ़ भी चुके हैं sir, this is alpha beta hydroxy, after heating you get alpha beta unsaturated, यानी सर आपका जो आंसर आएगा वो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड आएगा। इसके बाद अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो मैंने सुना है आपने जिंक अमलगम डाल रखा है और जिंक अमलगम क्लेमेंसन रिडक्शन है जो प्योर कार्बनिल कंपाउंड को गायब कर देता है, तो बिल्कुल साफ समझ में आता है प्योर कार्बनिल कंपाउंड गायब होने के बाद ये आपको प्रोडक्ट देखने को मिलेगा, खत्म हो गया। क्लियर है? So this is inter aldol, my god, intra aldol, this is intra aldol. Intra aldol पर जो है वो सवाल मेन एडवांस लेवल पर बन चुका है, आ, बनता है। आप मेंस लेवल पर भी इंट्रा एल्डोल पर सवाल बनाया जा सकता है, हालांकि इंटर एल्डोल पे तो अक्सर सवाल बन ही रहे हैं, तुम देख रहे हो कई सवाल हमारे इंटर एल्डोल पे आ भी चुके हैं, ठीक। और आगे बढ़ते हैं। The structure of starting compound, P का starting compound on reaction with NaOCl, साफ समझ में आता है sir, this is haloform test, ये हैलोफॉर्म टेस्ट है सर। और हैलोफॉर्म टेस्ट के बारे में बिल्कुल साफ जानते हैं, हालांकि यही होता तो नहीं है कि सर हमेशा यही होगा, बट ये कि जैसा कि अगर सीधी भाषा में बात करें तो इस तरह का कोई भी आदमी या इस तरह का कोई भी आदमी अगर दिखाई देता है C S three C H O H type का आदमी या इस टाइप का आदमी। सर ये लोग हमेशा जब भी कभी हेलो फॉर्म टेस्ट देंगे, यानी ओ सी एल माइनस के साथ या ओ बी आर माइनस के साथ या ओ आई माइनस के साथ जब रिएक्ट करेंगे, तो सर ये लोग आप समझ लीजिए जुगाड़बाजी इनकी सिर्फ इतनी है कि जो C S three C O group होता है, ये C S three C O group का जो सी एस थ्री है ये बाहर निकल जाता है सर, ये तो हेलो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और अंदर की तरफ बन जाता है सॉल्ट। समझिए जैसे यहां पर भी ये जो सी एस थ्री ग्रुप है ये तो हमारा हेलो फॉर्म बना लेगा और अंदर की तरफ बन जाएगा हमारा सॉल्ट। तो इसका मतलब ये हुआ सर अगर आप आंसर देखना चाहते हैं तो इसका आंसर डायरेक्ट भी लिखा जा सकता है, और डायरेक्ट जैसे ही आप इसका आंसर लिखते हैं क्या बनेगा, डायरेक्ट इसका आप आंसर लिखेंगे तो सर ये वाला आदमी तो सॉल्ट बन जाएगा, यानी ये तो आपका सी ओ ओ माइनस, और अगर आपने N A O C L लिया है तो एन ए आ जाएगा, ये सॉल्ट प्लस जो ये सी एस थ्री बाहर निकल के आया है this will be haloform. अगर ये ओ सी एल है तो सी एच सी एल थ्री, ये हम आपका हेलो फॉर्म बन जाए। ठीक है, इसी तरह से यहां पर भी है, ये वाला जो हिस्सा है ये तो सॉल्ट बन जाएगा और ये वाला C S C L three, तो जो भी सी एस थ्री ग्रुप है वो हेलो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, ये कहने का मतलब। तो यहां आ जाएगा आपका एक सॉल्ट और वो सॉल्ट इधर वाला बनेगा, that is again C double bond O O N A, और साथ ही साथ आपका जो हेलो फॉर्म है C H C L three ये अलग हो जाएगा। तो अगर मैं इस सवाल की भी बात करता हूं तो इस सवाल में मुझे यही लग रहा है कि हेलो फॉर्म के बाद ये बना आफ्टर एसिडिफिकेशन, तो जो सॉल्ट रहा होगा आप समझिएगा ये C double bond O H, इससे पहले क्या रहा होगा सर, इससे पहले ये ओ एच हटा होगा और यहां पर एन ए रहा होगा, बिल्कुल सही है, जिसका एसिडिफिकेशन करके आपने क्या बनाया होगा, एसिड। ये कैसे बना सर, यहां अगर सॉल्ट बना है तो इसका मतलब सर यहां सी एस थ्री ग्रुप रहा होगा, वही तो वो सी एस थ्री हटा होगा और उस सी एस थ्री के हटने के बाद एक तरफ हेलो फॉर्म बन गया और एक तरफ ये सॉल्ट बन गया। इसका मतलब सर वो कंपाउंड जिसने ये हेलो फॉर्म टेस्ट दिया है उस कंपाउंड को हमने ढूंढ लिया। कैसे सर, वो जो कंपाउंड होना चाहिए वो ये है जिसमें इधर तो कोई छिड़खानी है ही नहीं सर, मैंने यहां कुछ करा ही नहीं, इधर आते हैं यहां पर डबल बॉन्ड ओ है और यहां सी एस थ्री है। अब आप अपने आप समझिए इस आदमी का हेलो फॉर्म टेस्ट अगर आप लेते हैं तो क्या होगा सर, ये वाला जो सी एस थ्री है, बात अभी आपने बताई थी, ये वाला जो सी एस थ्री है वो तो हेलो फॉर्म के फॉर्म में अलग हो जाएगा और इस तरफ क्या बन जाएगा, सॉल्ट, और वही सॉल्ट ही तो आपको सवाल में दिया गया था। समझिए बात, इसका मतलब ये हुआ सही आंसर जो होना चाहिए वो इस सवाल का कुछ ऐसा ही होना चाहिए जिसमें ये आदमी हेलो फॉर्म टेस्ट दे के आपको फाइनल प्रोडक्ट दे रहा है। क्लियर है? दूसरी बात करते हैं, what will be the product of, ये भी एक अच्छा सवाल है क्योंकि बहुत बार देखा गया है कैनिजारो पर सवाल बनते हैं। uh, ये एक यूनिक रिएक्शन है जो कुछ कुछ कैनिजारो से मिलती जुलती है, but this is benzyl benzylic acid rearrangement. तो ये एक यूनिक रिएक्शन है जिसको बेंजिल बेंजिलिक एसिड रीअरेंजमेंट के नाम से जाना जाता है। हालांकि बेंजिल ना ये है ना इसका बना प्रोडक्ट होगा ये, लेकिन क्योंकि उसी टाइप का रिएजेंट है, उसी टाइप का रीअरेंजमेंट है, इसलिए इसको बेंजिल बेंजिलिक एसिड रीअरेंजमेंट के नाम से जाना जाता है।
क्या है ये रीअरेंजमेंट? बड़ा आसान है सर। इसमें सबसे पहले जब आप बेस डालते हैं तो क्या होगा, मैं इसको अलग से ही करके देख लेता हूं एक बार। तो जैसे ही आप इसमें बेस डालते हैं तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है, तो मान लीजिए मेरे पास ये, तो एक चीज तो समझ में आती है कि सर ये जो बेस आपने डाला है ये एसिडिक हाइड्रोजन निकालने की कोशिश करेगा, और मुझे ऐसा लगता है कि एक डबल बॉन्ड और इस डबल बॉन्ड की वजह से इस बार OH माइनस ये कहेगा कि यार मैं तो तुम्हारे पास ही आऊंगा, क्योंकि एक डबल बॉन्ड ओ का जो स्ट्रॉन्ग माइनस आई इफेक्ट है वो दूसरे पर, और दूसरे वाले डबल बॉन्ड ओ का जो स्ट्रॉन्ग माइनस आई इफेक्ट है वो पहले पर स्ट्रॉन्ग डेल प्लस क्रिएट कर रहा है। तो OH माइनस कहेगा ऐसी की तैसी एसिडिक हाइड्रोजन की, मैं तो सबसे पहले कार्बोनिल सेंटर पर जाकर अटैक कर दूं। यानी ये इसका पहला स्टेप देखना चाहिए। और इसका जो पहला स्टेप निकल के आएगा उसमें जो दिखाई दे रहा है वो ये कि यहां पर अटैक हुआ तो यहां O माइनस आ गया, यहां पर OH ने जोड़ दिया और ये आ गया। अब क्या नेक्स्ट स्टेप होगा सर? नेक्स्ट स्टेप वही है जिसमें O माइनस कहेगा भाई ऐसा है मैं तो वापस पाई बॉन्ड बनाऊंगा, और ऐसे में जैसे ही अंदर आएगा इस कार्बन के पांच बॉन्ड होंगे, वो अपना एक बॉन्ड तोड़कर बगल वाले कार्बन सेंटर पर अटैक कर देगा। तो जैसे ही यहां अटैक करेगा ये बॉन्ड टूटेगा और ये कार्बन इस कार्बन पर जाके न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो कर देगा। मस्त आपका आंसर तैयार हो जाएगा। Now the ring contracts to five membered ring, और जैसे ये फाइव मेंबर रिंग में कॉन्ट्रैक्ट करेगी इस कार्बन पर OH होगा और इसी कार्बन से लटका हुआ एक आदमी होगा COH। आप समझिए एसिडिफिकेशन के बाद the final answer will be this after acidification, क्योंकि O माइनस होगा आपको H प्लस डालना पड़ेगा। तो यानी जो सवाल आपको दिया गया था उसमें आफ्टर एसिडिफिकेशन जो फाइनल आंसर आएगा वो फाइव मेंबर रिंग होगी जिसके एक कार्बन पर OH और उसी कार्बन पर COH लगा हुआ दिखाई दे रहा होगा। Clear? And this is benzyl benzylic acid rearrangement. सोचिए अगर यही सवाल ऐसे ना पूछ के ऐसे पूछा जाता जो डराने के लिए बनाया जा सकता था, ये हमारा, और यहां पर ऐसे ही कुछ घबराहट के लिए या ऐसा कुछ होता। तो ऐसे में सर बिल्कुल वही है सर, अभी आपने मैकेनिज्म दिखाई थी बिल्कुल वैसे ही चलेगी, हम ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाएंगे, सब कुछ वैसे ही चलेगा। ये आपका फाइव मेंबर रिंग बनेगी, सब कुछ, मुझे बाहर वाले लोगों से मतलब ही नहीं है। एक तरफ OH आ जाएगा, एक तरफ COH आ जाएगा, और जो रिंग है वो है, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, मुझे वहां कुछ करना भी नहीं। फाइनल आंसर तो जैसे था वैसे ही बने आफ्टर एसिडिफिकेशन। समझिए, this again a benzyl benzylic acid type का रीअरेंजमेंट। क्लियर? चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब अब जैसे ये है, ये भी सर बहुत सीधा सा सवाल लग रहा है सर, इसको देख के फिर मुझे इंटर एल्डोल की ही याद आ रही है, और हर बार की वही कहानी है सर, ये इंटर एल्डोल का सवाल है और सब लोग अपने हिसाब से इसका आंसर लिख सकते हैं। बिल्कुल साफ समझ में आता है, जब ketone और एल्डिहाइड के बीच में इंटर एल्डोल हो तो कोशिश की जाए anions on ketone attack on aldehyde, यानी कि मेरी इस बात को याद रखा जाए कि जब कभी भी एल्डोल कंडेंसेशन का सवाल बन रहा हो जिसमें एनायंस, जिसमें ketone भी इन्वॉल्व हो और एल्डिहाइड भी इन्वॉल्व हो, तो इस बात को याद रखते हैं, anion Anion on ketone, attack on aldehyde. तो इस बात को सब लोग याद रखने की कोशिश करें, ये ठीक लगता है। उसका रीजन भी है because the RDS is attack. RDS अच्छा तभी बनेगा जब खाली जगह पर अटैक हो, और खाली जगह कौन सी होती है सर? एल्डिहाइड के पास। ketone तो फिर भी पेड़ वेड़ लगा के बैठा होता है सर, एल्डिहाइड पर अटैक आसान है सर, इसलिए ये चीज ज्यादा ध्यान रखी जाती है। और इस सवाल को अगर देखें तो यही सोच के इसका आंसर डायरेक्टली लिखा जा सकता है, इसमें कोई इतनी कलाकारी नहीं है सर। एना इधर तो एनायन बन ही नहीं सकता सर, यहाँ एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, तो एनायन यहाँ बनाएंगे, अटैक कार्बोनिल सेंटर की एल्डिहाइड पर कराएंगे सर। जो भी आंसर आएगा लिखा जा सकता है, और मेरे ख्याल से सब लोग इसका आंसर लिख भी सकते हैं। क्या बनेगा इसका आंसर? आ, सर सबसे पहले जो बनेगा इंटर एल्डोल का जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनाया जा सकता है, और वो बनेगा, ये रिंग तो ऐसे की ऐसे ही थी, यहाँ तो कोई छेड़खानी की नहीं गई, इधर भी कुछ नहीं किया गया, इधर भी कुछ नहीं किया गया, लेकिन सर ये वाला आदमी उधर जाके जुड़ गया तो बहुत बढ़िया हुआ सर, ये वाला आदमी उधर जाके जुड़ गया तो यहां आ गया आपका OH, ये आ गया C S three C H O H, beta hydroxy check कर लो, हाँ sir this is beta hydroxy. अब ये बताइए आपने इसके बाद क्या किया? इसके बाद सर आइडोफॉर्म टेस्ट है सर, आप देखिए this is iodoform test. Iodoform test होगा तो क्या होगा सर? आइडोफॉर्म टेस्ट के बारे में बात हुई है, अगर किसी मॉलिक्यूल में C S three C H O H type का आदमी हो तो वो आइडोफॉर्म टेस्ट देता है, और ये वाला सी एस थ्री आइडोफॉर्म के फॉर्म में और अंदर बन जाता है सॉल्ट, जो कि एसिडिफिकेशन के बाद एसिड खत्म हो गया सवाल सर, कुछ करना ही नहीं था। ये तो देखिए पांच मेंबर रिंग के साथ कोई छेड़खानी हुई नहीं, कार्बन आपसे छिड़े नहीं, डबल बॉन्ड आप छेड़ नहीं पाते, तो बचा क्या सर? बचा ये कि यहां बना ये एसिड और बना एक iodoform that is C H I three, बात खत्म, येलो प्रेसिपिटेट। यानी फाइनल आंसर की बात करें तो फाइनल आंसर ये बनना चाहिए जिसमें आप समझ रहे बात को, ये वाला जो है ये तो निकल जाएगा बाहर, ये वाला तो सी एस थ्री आइडोफॉर्म के फॉर्म में, और अंदर की तरफ क्या बन जाता था? सॉल्ट, तो अंदर सॉल्ट बना लेंगे। तो और सॉल्ट का एसिडिफिकेशन क्या बनाएंगे? सॉल्ट का एसिडिफिकेशन आपको बना के दे देगा एसिड। क्लियर है? तो आंसर क्या बन रहा है? आंसर बन रहा है शायद ये वाला। क्लियर है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। The number of aldol, ये बहुत पहले आईआईटी में पूछा गया था, उसके बाद ये सवाल जो है वो मेडिकल के भी एग्जाम में आप पूछा जा चुका है, इसलिए अब एक तुम्हारा बचा हुआ है कि वो एनटीए वाला भी बना के पूछ ले इससे रिलेटेड। तो ये पूछना ये चाह रहे हैं कि भाई ये बताइए कि इसमें नंबर ऑफ एल्डोल स्टेप्स कितने हैं। तो हमें तो ये नहीं समझ में आ रहा कि तुम करना क्या चाह रहे हो। वो कह रहा भाई C S three C H O aldehyde formaldehyde से रिएक्ट कर रहा है, तो मैंने कहा ये तो कंफर्म हो गया एल्डोल है, क्यों? क्योंकि इसके पास एसिडिक हाइड्रोजन है। अब जो देख के लग रहा है वो ये कि ये वाला जो कार्बन है मेरा, ये वाला कार्बन ये है। अब मैं अभी मैकेनिज्म से एक स्टेप दिखाऊंगा तुम्हें समझ में आएगा। और इस कार्बन को देख के लगता है कि इस कार्बन के पास अब एक भी एसिडिक हाइड्रोजन नहीं बचा, तो इतना तो मतलब हो गया कि सर इसके तीनों एसिडिक हाइड्रोजन तो आपको निकालने पड़ेंगे, और तीनों एसिडिक हाइड्रोजन एल्डोल में निकलते हैं सर, इसका मतलब तीन बार एल्डोल करना पड़ेगा, चौथी बार अपने आप कैनिजारो हुई होगी जिसका ये प्रोडक्ट बनाओ। यानी तीन बार एल्डोल के स्टेप चलेंगे, ये तो कंफर्म है। चलिए एक स्टेप तुम्हें बना के दिखा भी देता हूं मैं कि मान लीजिए मेरे पास ये C H three C H O था, ठीक, तो ये जो C H three C H O है ये आ, सबसे पहले एसिडिक हाइड्रोजन निकालेगा और ये बना देगा C H two minus C H O. चलिए ठीक है सर, अब ये C H two C H जैसे एल्डोल होता है तो सर ये जो है एल्डोल का न्यूक्लियोफिलिक एडिशन स्टेप होगा, सर ये आपका एल्डोल हो गया। तो आप समझना जरा क्या हो रहा है, ये जो सी एच टू है ये बीच में लिख देता हूं, ये सी एच टू, इधर तो सी एच ओ है ही, ठीक, और इस सी एच टू से ये C H two O H जाके जुड़ गया। आप देख पा रहे हैं this is C H two O H. ये पहली बार एल्डोल हुआ है। जब पहली बार एल्डोल हुआ है तो एक हाइड्रोजन कम हो गई। सर चलिए एक बार और एल्डोल करते हैं, मैं, मैं तो, तुम्हें ये काम अपने आप करना पड़ेगा, ठीक, तो अपने आप समझ के देखना। एक बार और एल्डोल करते हैं तो एक बार और एल्डोल करेंगे तो सी एच टू का सी एच बचेगा, सी एच ओ ऐसे ही रहेगा। एक तरफ सी एच टू ओ एच आ चुका था, अब एक सी एच टू ओ एच और आ जाएगा। बहुत बढ़िया हुआ सर। चलिए एक बार और एल्डोल करते हैं क्योंकि अभी भी एसिडिक हाइड्रोजन है, तो ये बीच वाला कार्बन होगा, ये सी एच ओ होगा, एक सी एच टू ओ एच पहले ही आ चुका था, एक C H two O H बाद में आया है और एक C H two O H और आ गया है। सर आप देख पा रहे हैं कि अब आप बिल्कुल उसी तरफ चले गए हैं जहां आपको जाना चाहिए था। ये वही है जिसमें तीनों तरफ आपको सी एच टू ओ एच देखने को मिल रहे हैं। एक सी एच टू ओ एच आपको ये मिल रहा है, अब एक सी एच टू ओ एच आपको इधर दिखाई दे रहा है, एक सी एच टू ओ एच आपको इधर दिखाई दे रहा है, और देखें तो एक ये हो गया, एक सी एच टू ओ एच ये हो गया, और देखा जाए तो एक सी एच टू ओ एच ये हो गया। यानी कुल मिला के देखा जाए तो मुझे ये तीन C H two O H दिखाई दे रहे हैं। समझिए बात। अब सर क्या होगा, अब इसके पास एसिडिक हाइड्रोजन नहीं बचा है। अब इसके पास अगर एसिडिक हाइड्रोजन नहीं बचा है तो अब ये क्या करेगा सर, ये देखिए है तो एल्डिहाइड, अब इसके पास अगर एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है तो ये और ये मिलके, कौन मिलके सर, ये और ये मिलकर आप कर देंगे कैनिजारो, ये है फॉर्मेल्डिहाइड। और दुनिया जानती है सर फॉर्मेल्डिहाइड के साथ किसी की भी कैनिजारो हो तो फॉर्मेल्डिहाइड पर ही ओएच का अटैक होता है, क्योंकि यहीं पर सबसे आसान है अटैक करना सर, इसलिए जहां पर भी ओएच का अटैक होता है वो सॉल्ट बनता है और दूसरा वाला आदमी अल्कोहल बनता है। इसका मतलब सर ये रिएक्शन में ये तो बन जाएगा आपका सॉल्ट H C O O N A, ये ठीक है सर। अब जो दूसरा वाला यहां से जो हाइड्राइड निकलेगा वो हाइड्राइड जाके अटैक करेगा इस कार्बन सेंटर पर, तो यहां पर बन जाएगा अल्कोहल। सर तीन अल्कोहल तो बन ही चुके हैं सर, चौथा और ले लीजिए। इसका मतलब ये हुआ सर ये चार अल्कोहल बना देगा और चार अल्कोहल में जो शक्ल दिखाई देगी वो कुछ ऐसी दिखाई देगी जिसमें ये भी सी अल्कोहलिक ग्रुप होगा, इधर भी अल्कोहलिक ग्रुप होगा, इधर भी अल्कोहलिक ग्रुप होगा और इधर भी अल्कोहलिक ग्रुप होगा। चारों तरफ ये अल्कोहलिक ग्रुप दिखाई देंगे। यानी कुल मिला के देखा जाए तो you have three steps of aldol and one step of Cannizzaro. बड़ा अच्छा सवाल बनाया गया था। ठीक, चलिए और आगे बढ़ते हैं।
इसमें क्या कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल आसान है। Acetal and ketal stable in basic medium, मैं मानता हूं बिल्कुल सही है। एसिटल और कीटल में सर एक ही कार्बन सर से दो ओ ग्रुप लगे होते हैं, तो ओ इज लोन पेयर वाला आदमी वो एसिडिक एनवायरनमेंट में तो लोन पेयर को डोनेट कर सकता है, बेसिक एनवायरनमेंट से उसका कोई लेना देना नहीं है। मुझे आपका स्टेटमेंट ठीक लगता है। लेकिन जो दूसरी बात बिल्कुल उल्टी बोल रहे हैं, the high leaving tendency of alkoxide ion, बिल्कुल सही है सर, एल्कोक्साइड आयन की बिल्कुल खराब लीविंग टेंडेंसी होती है, हाई लीविंग टेंडेंसी कैसे हो सकती है? और आप बोलना क्या चाह रहे हैं कि वो बेसिक मीडियम में स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं आप। एल्कोक्साइड जो है वो किसी भी सूरत में अच्छा लीविंग ग्रुप नहीं, ठीक है। तो इसका मतलब हुआ ए स्टेटमेंट तो ठीक लगता है, दूसरा स्टेटमेंट सही नहीं लगता। और आगे बढ़ते हैं। अब ये भी देखिए सर, फिर वही आ गया सर, इस बार आपने फिर से वैसा ही सवाल बनाया गया, आईआईटी में पूछे गए खास सवालों में इंट्रा एल्डोल की कहानी मैंने बताया था, या आईआईटी के एडवांस लेवल पर पूछा गया सवाल होगा जो कि हर बार ये हरकत करता है, और सवाल बिल्कुल सेम है सर। एसिडिक हाइड्रोजन निकालिए और उसका कार्बोनिल सेंटर पर अटैक करा दीजिए, खेल खत्म करिए। क्योंकि एल्डोल है तो आपका पहला आंसर तो हीटिंग बाद में करते हैं, आपका पहला आंसर तो बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल कंपाउंड बनेगा ही बनेगा। तो चलिए जो पहला आंसर बनना चाहिए क्या बनना चाहिए, ये सिक्स मेंबर रिंग है, कोई छेड़खानी नहीं की गई है, बिल्कुल सही है। उसके बगल में कितने मेंबर रिंग बनेगी, एक दो तीन चार पांच और छह। सर उसके बगल में खूबसूरत सिक्स मेंबर रिंग बना दीजिए, बिना दिमाग लगाए एक सिक्स मेंबर रिंग और बना देते हैं, और जिस कार्बन पर अटैक हो रहा है उस कार्बन पर OH आ जाएगा और उसके बगल के बगल वाले कार्बन पर डबल बॉन्ड। चेक कर लीजिए क्या ये बीटा हाइड्रोक्सी है, बहुत खूबसूरत बीटा हाइड्रोक्सी है सर, बिल्कुल सही। अब अगर आपने आग लगा दी तो क्या होगा सर, आग लगाने से कोई कार्बन तो नहीं बचा, आ, कोई कार्बन तो नहीं बचा, नहीं नहीं कोई कार्बन नहीं है। अब इसके बाद अगर आग लगा देंगे तो आग लगाने के बाद प्रोडक्ट क्या बनेगा, ये डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा। इसमें यार एक ऑप्शन में तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अगर आपने डबल बॉन्ड ओ लगा दिया, आ, ही, आ, हीट कर दिया, तो हीट करने के बाद तो अल्फा बीटा पर अनसैचुरेशन आ जाएगा, यानी ये आपका डबल बॉन्ड बनेगा, अल्फा बीटा पर अनसैचुरेशन आ जाएगा, ये कुछ ऐसा। अब इसमें आ, एक और जो कार्बन दिख रहा है, ऑप्शन को देखें तो ये एक ऑप्शन समझ में आता है, एक ये ऑप्शन समझ में आता है, आ, बाकी तो कोई ऑप्शन समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि अब इसमें ये जो एक एक्स्ट्रा कार्बन दिख रहा है ये कुछ अजीब सा है, तो हमारे पास वो एक्स्ट्रा कार्बन कहीं भी नहीं है, क्योंकि हमारा ये कार्बन सीधे सीधे यहाँ अटैक कर रहा है और कहीं से कुछ आ भी नहीं रहा है। तो मुझे लगता है फिर आंसर जो है वो यही सही होना चाहिए, इसी को सही मान लिया जाए। आ, कहीं कुछ आ, हो सकता है मिसप्रिंटिंग हो, क्योंकि आप जो रिंग बनेगी वो रिंग में सारे कार्बन इंक्लूड कर लेंगे, तो कोई भी एक एक्स्ट्रा कार्बन नहीं होगा जो हमें आ, बाहर से दिखाई दे रहा हो। तो इसलिए ये सी एस थ्री कहाँ से आया ये, और बाकी सारे ऑप्शन इसलिए ठीक नहीं लगते क्योंकि फोर मेंबर रिंग बनाने का कोई लॉजिक नहीं बन रहा है। अगर सिक्स मेंबर रिंग बन सकती होगी तो सिक्स मेंबर रिंग ही बनाने की कोशिश की जाएगी। So the answer should be ए जो सी एस थ्री नहीं होना चाहिए। क्या कहते हो? चलिए ठीक है, इसको एक बार चेक कर लेना और आगे बढ़ते हैं। और नेक्स्ट सवाल में क्या कह रहा है सर, देखिए ये वही बात है, बार बार मत करिएगा। सर ये एस्टर है, आपने पहचाना था? हाँ बिल्कुल पहचाना था। और एस्टर के साथ ग्रिग्नार्ड की रिएक्शन आपने बताई थी? हाँ बिल्कुल बताई थी। आपने बताया था एक्सेस ग्रिग्नार्ड रिएक्ट करता है और ग्रिग्नार्ड के साथ एस्टर की रिएक्शन में जो पहला स्टेप होता है वो तो S N two T H होता है, लेकिन दूसरा स्टेप जो होता है वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होता है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अगर मैं देखूं तो जो पहला स्टेप निकल के आएगा, एस्टर जब ग्रिग्नार्ड से रिएक्ट करता है तो जो पहला स्टेप निकल के आता है वो है S N two T H. इससे बनता है जनरली ketone. अगर एल्काइल फॉर्मेट होता वो एस्टर तो यहां एल्डिहाइड बनता। वो तुम अपने आप समझना कि एक एच लगा है तो ग्रिग्नार्ड आएगा तो एल्डिहाइड बनेगा, अदरवाइज नॉर्मल सारे एस्टर्स होंगे वो क्या बनाएंगे, ketone. और ketone के बाद आप न्यूक्लियोफिलिक एडिशन करके क्या बनाते हैं, जनरली थ्री डिग्री अल्कोहल। आप चाहो तो यहां पर लिख सकते हैं एक्सेप्ट एल्काइल फॉर्मेट। अब इसको तुम अपने आप समझ लेना, एल्काइल फॉर्मेट। तो इस बात को इंपॉर्टेंट मानते हैं, इस बात को समझने की कोशिश भी करते हैं और सब लोग इसको ध्यान भी रखेंगे कि ऐसा हो सकता है, ठीक है ना। तो ये ये भी ध्यान रखते हैं, ठीक। चलिए अच्छा, आप दूसरी बात करते हैं। दूसरी बात क्या है? दूसरी बात ये कि भाई इसमें आंसर क्या बनता है, तो, तो बड़ा क्लियर हो गया सर। जब सी एस थ्री यहां अटैक करेगा, फिर सी एस थ्री यहां एक और अटैक करेगा, तो एक ओ एस तो बाहर की तरफ होगा और यहां थ्री डिग्री बनेगा। लीजिए मैं आपको आंसर बता देता हूं, एक अल्कोहल बाहर की तरफ होगा और एक थ्री डिग्री होगा। है इसमें तो एक ओ एच बाहर की तरफ होना चाहिए और एक थ्री डिग्री अल्कोहल बनना चाहिए। आ, लास्ट में भी एक ओ एच निकल के आना चाहिए, यानी अगर कार्बन गिने एक दो तीन चार, चार कार्बन दो अलग अलग, ठीक। तो ये जैसे ये है एक दो तीन चार और यहां पर एक ओ एच होना चाहिए, तो ये ऑप्शन जो है फिर वो सही बन जाएगा। आप समझिएगा, यानी कहने का मतलब ये हुआ ये सी एस थ्री यहां अटैक करेगा और ये बॉन्ड टूटेगा, ठीक है। आप बल्कि सी एस थ्री वहां अटैक करेगा तो ये बॉन्ड यहां से ब्रेक कर जाएगा, सीधे सीधे लिख देते हैं। तो इस कार्बन पे ketone बनेगा, इस ketone पर फर्दर सी एस थ्री अटैक करेगा तो एक ऐसा कार्बन बनेगा जो थ्री डिग्री अल्कोहल बनाएगा, ये देखिए। और उसके बाद carbon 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 carbon, और ये जो ओ अलग होगा एसिडिफिकेशन के बाद उस ओ पर भी क्या आएगा, OH। क्लियर, समझ में आया? चलिए और आगे बढ़ते हैं। आ, ये देखिए, ये अच्छा सवाल है, लिथियम डाई आइसोप्रोपाइल अमाइड। मैं ये बताना चाह रहा था तुम लोगों को, लिथियम डाई आइसोप्रोपाइल अमाइड जो होता है वो ये है C S three whole twice C H, this is lithium di isopropyl amide. ये जो लिथियम डाई आइसोप्रोपाइल अमाइड है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस, और ये स्ट्रॉन्ग बेस करता यह है कि वो एक साथ जितने भी कार्बोनिल कंपाउंड डाले गए हैं उनमें एक साथ एसिडिक हाइड्रोजन को हटा देता। यानी कहने का मतलब ये हुआ अगर इस आदमी के अंदर आपने एलडीए डाला तो आप समझिएगा इस बात को, ये एक ऐसा प्योर कार्बोनिल कंपाउंड है जिसकी अल्फा पोजीशन, बीटा पोजीशन और ये गामा पोजीशन, ये एक ऐसा एल्डिहाइड ketone है जिसकी जो सबसे ज्यादा एसिडिक हाइड्रोजन है वो गामा हाइड्रोजन, आप समझिए।
यानी इस बात को सब लोग याद रखेंगे, alpha beta unsaturated carbonyl compounds के पास जो सबसे ज्यादा एसिडिक पोजीशन होती है वो गामा कार्बन पर होती है। क्यों? क्योंकि सर गामा से अगर आपने एच हटाया तो गामा पर माइनस आता है और ये माइनस लंबा रेजोनेंस करता है, माइनस अंदर डबल बाहर डबल बाहर, एक लंबा रेजोनेंस है। So this hydrogen is most acidic hydrogen. तो अगर ये हाइड्रोजन सबसे ज्यादा एसिडिक है तो यही हटेगी। यानी आपके सिस्टम में सिर्फ क्या क्या एग्जिस्ट कर रहा है, मेरे सिस्टम में जो एग्जिस्ट कर रहा है वो ये एग्जिस्ट कर रहा है। एसिडिक हाइड्रोजन आपने हटाई, पहले मैं लिख ही लेता हूं, this is C H C double bond O. अब आपने जैसे ही इसके अंदर एलडीए डाला तो एलडीए ने बिना दिमाग लगाए सारे लोगों को किसमें कन्वर्ट कर दिया। ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है जो इंतजार नहीं करेगा कि पहले तुम्हें बनाएंगे फिर किसी और को बनाएंगे, वो एक साथ डब्बे में सारे एनायंस तैयार कर देगा। और जैसे ही डब्बे में सारे एनायंस तैयार होंगे, अब ये एनायंस आपस में बातचीत करने लगेंगे और ये एनायन ही आपस में रिएक्ट करने लगेंगे। कैसे रिएक्ट करेंगे? ये डबल बॉन्ड ओ है, ये सी एच है, ये डबल बॉन्ड है और ये सी एच टू माइनस है। ये दो मॉलिक्यूल मैंने उल्टे करके लिखे हैं। अब क्या होगा सर, जैसे ही आप इसकी रिएक्शन कराएंगे ये वाला माइनस यहां पर जुड़ेगा और ये वाला माइनस यहां एडिशन रिएक्शन शो करेगा। अगर आप ध्यान से देखें तो जो समझ में आ रहा है वो ये कि आपके पास एक एट मेंबर्ड रिंग बनने वाली है और उस एट मेंबर्ड रिंग को अगर आप ध्यान से देखें तो वो कुछ ऐसी दिखाई देने वाली। जरा समझिएगा, इस एट मेंबर रिंग में डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, एक तरफ OH ये हो गया और एक तरफ OH ये हो गया, और कहीं गलती से आपने इसमें आग लगा दी तो सर पानी निकल जाएंगे और पानी निकलने के बाद आपको दो डबल बॉन्ड्स और मिल जाएंगे। अरे सर ये कैसे बना दिया, इसके चांसेस तो कम लगते हैं क्योंकि ये तो अनस्टेबल अल्कीन है, दिस इज साइक्लोऑक्टाट्राइन सर, ये तो, अ, साइक्लो, दिस इज, अ, टेट्राइन, ये जो साइक्लोऑक्टाटेट्राइन है सर ये तो, अ, नॉन एरो, एंटी एरोमेटिक सिस्टम है सर। चार देख रहे हैं आप, आठ इलेक्ट्रॉन्स नाच रहे हैं, आठ इलेक्ट्रॉन्स तो, अ, फोर एन पाई सिस्टम से आते हैं और फोर एन पाई सिस्टम तो एंटी एरोमेटिक सिस्टम बनाता है। नहीं नहीं बेटा, ये जो स्ट्रक्चर है साइक्लोऑक्टाटेट्राइन का ये प्लेनर ही नहीं होता, जिसकी वजह से इसके अंदर साइक्लिक डिलोकलाइजेशन नहीं होता और ये सिस्टम नॉन एरोमेटिक की कैटेगरी में आता है। यानी ये पॉसिबिलिटी है कि ये जो बना है वो सही हो, क्योंकि साइक्लोऑक्टाटेट्राइन की जो शक्ल है वो कुछ ऐसी दिखाई देती है, and that is a non aromatic system, this is non aromatic. समझिए बात। तो इसलिए इस सवाल का जो सही आंसर दिखना चाहिए था वो इस सवाल का सही आंसर साइक्लोऑक्टाटेट्राइन ही दिखना चाहिए। क्लियर है? कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई इस सवाल में ये भी पॉसिबल था कि ये इंटरनल रिएक्शन कर लेता है ऐसे। इंटरनल रिएक्शन करने से अगर आप देखेंगे हीटिंग के बाद आपको ये देखने को मिलेगा, हीटिंग के बाद ये, and this is purely anti aromatic. तो इसका मतलब ये हुआ सर ये इंट्रा एल्डोल नहीं है, होगा तो ये इंटर, वो अलग बात है सर इंटर में सर दो लोग जुड़ के साइक्लोऑक्टाटेट्राइन बनाएंगे, जिनको नहीं पता है वो इसको भी एंटी एरोमेटिक बोलेंगे और जिनको पता है वो जानते हैं this is sir non planar structure, हर सूरत में नॉन एरोमेटिक ही माना जाएगा, this is not anti aromatic system. ठीक, और आगे बढ़ते हैं।
इस सवाल में कह रहे हैं, देखिए ये वो सवाल है जो ट्रेडिशनल सवाल थे, बहुत पुराने वाले, ठीक, कि बताइए ग्रिग्नार्ड से कौन आसानी से रिएक्ट करेगा, कौन। सो ग्रिग्नार्ड के साथ रिएक्शन अभी हमारी बात हुई थी nucleophilic addition reaction on pure carbonyl compound, ठीक। एस्टर्स के साथ जब रिएक्शन होती है तो पहले S N to T H, फिर एस न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, ठीक। तो यहां पर देखें सर सबसे हल्का आदमी कौन है सर, ये है, तो इसका मतलब सबसे ज्यादा रेट कहां देखने को मिलेगा, यहां पर। फिर सर थोड़ा सा भारी कौन है सर, थर्ड है, और जो सबसे लुटा हुआ आदमी कौन है सर, वो ये लास्ट वाला है। लास्ट वाले के साथ तो रिएक्शन ही हो जाए बहुत बड़ी बात है। इसका मतलब ये हुआ टू थ्री वन, इसका सही ऑर्डर होना चाहिए जो कोई भी नहीं है, टू थ्री वन। क्लियर है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो ये कुछ सवाल हैं जिनको आप देखेंगे तो आपके समझ में आएगा, आप बड़े आसान सवाल हैं। यहां पर कह रहे हैं कि ड्यूटीरियम एक्सचेंज कहां देखने को मिलेगा। सर ड्यूटीरियम एक्सचेंज का मतलब होता है बेस डालकर एसिडिक हाइड्रोजन को हटाया जाए और उस एसिडिक हाइड्रोजन पर वापस ड्यूटीरियम लिया जाए, अ, सॉल्वेंट में से। तो इसका मतलब ये हुआ सर एसिडिक हाइड्रोजन निकाला जाए, कैसे निकालेंगे, है ही नहीं, चलिए हटाइए। एसिडिक हाइड्रोजन निकाला जाए, बिल्कुल निकाल सकते हैं सर, पक्का ड्यूटीरियम एक्सचेंज शो करेगा सर। ये दोनों हाइड्रोजन दोनों ड्यूटीरियम से रिप्लेस हो जाएंगी, बिल्कुल C H two C D two में कन्वर्ट हो जाएगा, बिल्कुल देखने को मिलेगा। एसिडिक हाइड्रोजन है ही नहीं, एसिडिक हाइड्रोजन है ही नहीं, so the answer will be B. और शायद यही वो रीजन है जो ये बताता है कि एल्डोल कंडेंसेशन में कार्बेनायन बनते हैं, क्योंकि आपको ड्यूटीरियम एक्सचेंज होता हुआ नजर आता है, और अगर ड्यूटीरियम एक्सचेंज हुआ तो कार्बेनायन बना होगा क्योंकि उसके पास एसिडिक हाइड्रोजन है। और यही रीजन है कि एल्डोल की मैकेनिज्म में कार्बेनायन बनते हैं, ये प्रूफ देता है ये ड्यूटीरियम एक्सचेंज। समझो बात को और आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर भी देखें तो what is the principal product of the following reaction, बहुत आसान है सर, एन ए ओ एच को डालते ही मुझे समझ में आ जाता है कि आप एल्डोल की बात या कैनिजारो की बात कर रहे हैं, तो मुझे दिखाई देता है sir this is, uh, purely aldol intra. अ, कई बार बात हो चुकी है, लेकिन ये अच्छे सवाल होते हैं। इंट्रा एल्डोल पर पूछे जाने वाले सवालों की संख्या जो है हमें लगता है आगे आने वाले समय में जरूर बढ़ेगी। तो बहरहाल ये सर एसिडिक हाइड्रोजन यहां से एच निकालेगा और ये यहां जाके अटैक कर देगा, बस खत्म हो गया सर। अब सर रिंग का साइज आप देख लीजिएगा, इतना तो हम कर ही लेंगे सर। ये देखिए एक दो तीन चार पांच, सर फाइव मेंबर रिंग बनेगी, बिल्कुल बनाएंगे, फाइव मेंबर रिंग बनाते हैं। ये लीजिए फाइव मेंबर रिंग, बेंजीन जैसे थी वैसे है, यहां कोई छेड़खानी नहीं की गई। चलिए ठीक है, फिर क्या होगा, इसके बगल में खूबसूरत फाइव मेंबर रिंग बना देते हैं, ये लीजिए बना देते हैं। इस फाइव मेंबर रिंग के जिस कार्बन पर आपने जोड़ा है उस कार्बन पर सी एच ओ लगा दीजिए, ये लीजिए सी एच ओ लगा देते हैं, और उसके बाद सर उसी के कार्बन से लगे हुए कार्बन पर ओएच लगा दीजिए, ये लीजिए ओएच लगा देते हैं। चेक कर लीजिए सर ये एल्डोल का प्रोडक्ट है भी कि नहीं। कैसे चेक करोगे भाई, हम इसलिए प-, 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 चेक कर सकते हैं क्योंकि एल्डोल का प्रोडक्ट बीटा हाइड्रोक्सी होता है। So this is alpha position and this is beta. बिल्कुल सही है सर, अगर आग वाग लगानी हो तो बता दीजिएगा, बिल्कुल लगा रहे हैं सर, आग लगाएंगे पानी बाहर निकल जाएगा। Now the product is alpha beta unsaturated carbonyl compound and this is a five membered system. ये आपका सी एच ओ है और अल्फा बीटा पर अनसैचुरेशन देखने को मिलेगा। This will be the product, और देखने से लगता है ये आंसर हमारा ये क्लियर है, साफ समझ में आ रहा है। चलिए और आगे बढ़ते हैं।
इसमें क्या कहना चाह रहे हैं? ओफ सर ये देखिए एरोमेटिक एल्डिहाइड है और कंसंट्रेटेड KOH के साथ कैनिजारो है। सर ये कैनिजारो रिएक्शन है, बिल्कुल सही है, दिस इज कैनिजारो। कौन सा कैनिजारो? इंट्रा है, सॉरी इंटर है, इंटर, दो लोग रिएक्ट कर रहे हैं, दिस इज इंटर कैनिजारो। और हमने बात क्या की थी, एक आदमी जहां पर OH अटैक करेगा उसको सॉल्ट बना दो और दूसरे वाले को अल्कोहल बना दो, खत्म हो गया सवाल। सर एक सॉल्ट एक अल्कोहल, खेल खत्म। यानी कि आंसर क्या बनने वाला है, एक अल्कोहल बनेगा और एक आपका सॉल्ट बनेगा, बात खत्म हो जाएगी। समझो बात, क्लियर है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। क्या कहना चाह रहे हैं? कहना ये चाह रहे हैं कि ये हाइड्रोलिसिस के बाद क्या करेगा। तो मैंने कहा भाई देखिए ऐसा है, हाइड्रोलिसिस के बाद कुछ ऐसा बहुत कमाल तो नहीं करेगा। जब आप हाइड्रोलिसिस करते हैं तो क्या रिएक्शन चलती है? हाइड्रोलिसिस होती है तो आ, आ, सबसे पहले तो ये एनहाइड्राइड है सर, ये एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो पहला स्टेप मैं लिख रहा हूं वो ये लिख रहा हूं कि आ, इसमें सबसे पहले ये होगा और इसके बाद ये है। उसके बाद जब आप हाइड्रोलिसिस करेंगे तो सर एनहाइड्राइड जो है दोनों तरफ एसिड बना देगा। ये एनहाइड्राइड की हाइड्रोलिसिस, यानी एनहाइड्राइड हाइड्रोलिसिस के बाद दोनों तरफ OH बना देता है। तो सर यहां पर भी OH आ जाएगा और यहां पर भी OH आ जाएगा, तो दोनों तरफ OH आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन सर जैसे ही OH आएगा, जैसे ही आप आग लगाएंगे तो जो अकल कहती है वो ये कहती है कि आ, सर ये जो कंपाउंड आपने बनाया, this is alpha and this is beta, this is again ये हमारा alpha and this is beta. Sir हमारी अकल कहती है कि जो अल्फा बीटा, अल्फा बीटा नहीं, जो हमारे बीटा कीटो acids होते हैं, बीटा कीटो acids, वो आग लगाते ही फौरन CO2 को बाहर फेंक देते हैं via six membered transition state. अब वो मैकेनिज्म तो मैं नहीं बता रहा हूं, लेकिन होता ऐसा ही है। सिक्स मेंबर ट्रांजिशन स्टेट के थ्रू ये ये काम करते हैं। तो मैंने कहा ठीक है सर, क्या ये बीटा कीटो एसिड है? हाँ सर देखिए ये बीटा पर कीटो है, बीटा पर कीटो। क्या होगा सर, जैसे ही आप आग लगाएंगे, समझिएगा बात को, तो सर वो CO2 को बाहर फेंक देंगे। तो आग लगाते ही यहां से CO2 उड़ जाएगी, यहां से CO2 उड़ जाएगी, तो जो आपकी शक्ल दिखाई देगी कुछ ऐसी दिखाई देगी। अब आप बन गए कुछ ये, जरा समझिएगा, this is beta keto acid का CO2 का उड़ना, CO2 उड़ गई और दो मोल CO2 के बाहर निकल गए। बहुत बढ़िया। अब क्या होगा, अब आप कह रहे हैं मैं इसकी ओजोनोलिसिस करूंगा, कर दीजिए। अब आप इसकी ओजोनोलिसिस करेंगे, जब आप इसकी ओजोनोलिसिस करेंगे तो सर ये बॉन्ड टूट जाएगा। ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस है, साफ दिखाई देता है, जिंक नहीं है। तो जैसे ही आप इसकी ओजोनोलिसिस करेंगे तो इसकी ओजोनोलिसिस करते ही यह वाला डंडा टूटेगा, अंडे आएंगे, और क्योंकि ऑक्सीडेटिव है तो दोनों तरफ एसिड बन जाएगा। यानी फाइनल आंसर क्या बनेगा, फाइनल आंसर बनेगा यहां भी COH, यहां भी COH और दूर कहीं ketone ग्रुप।
सो फाइनल कंपाउंड में अगर आप ध्यान से, अरे फाइनल कंपाउंड में अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं तो मुझे जो दिखाई दे रहा है फाइनल कंपाउंड में वो ये है कि दो सी ओ एच ग्रुप जो है मुझे नजर आ रहे हैं। आप समझिए, यार ये सही नहीं बनाया हमने, ये दो सी ओ एच ग्रुप आपको नजर आएंगे, यानी जो बनेगा वो क्या बनेगा, ये आपका डबल बॉन्ड ओ ऊपर है, डबल बॉन्ड ओ नीचे है, और इस तरफ आएंगे तो यहाँ भी सी ओ एच ग्रुप आएगा, और इस तरफ आएंगे तो यहाँ भी सी ओ एच ग्रुप आएगा। तो अगर आप देखें तो फाइनल कंपाउंड में मुझे दो सी ओ एच ग्रुप नजर आएंगे। तो अगर वो पूछता है कि how many number of total carboxylic acids group, तो बड़ा खूबसूरत सवाल है, टोटल कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है वो टू होंगे। ठीक है, अच्छा इस सवाल इसलिए क्योंकि जनरली बच्चे जिनको नहीं पता वो हाइड्रोलिसिस कराकर यहाँ सी ओ एच लगा देंगे, यहाँ भी सी ओ एच यहाँ, यानी उनके हिसाब से दो सी ओ एच यहाँ आ गए, और जब आप हाइड्रोलिसिस ओजोनोलिसिस करेंगे तो दो यहाँ आ जाएंगे, तो उनके हिसाब से आंसर क्या आ जाएगा, चार, जबकि एक्चुअली आंसर क्या होना चाहिए, टू। चलिए और आगे बढ़ते हैं, क्या कहना चाह रहे हैं, which compound would you start with an aldol, यानी ये उल्टा हो गया सर, एल्डोल किसने किया अब ये बताना है आपको, यानी अब तक आप जो है आ, हमारी जान के पीछे पड़े थे कि एल्डोल का प्रोडक्ट क्या बनेगा, एल्डोल का प्रोडक्ट क्या बनेगा, अब आप ये कह रहे हैं एल्डोल का प्रोडक्ट हम बताते हैं, आप बताइए एल्डोल की किसने। तो बड़ा आसान होता है, मैं बताता हूं तुम्हें आसान क्या है कि अगर मुझे ये निकालना हो कि एल्डोल किसने किया तो उसका एक तरीका है। तरीका ये कि सबसे पहले तो देखिए कि एल्डोल का प्रोडक्ट भी सही है कि नहीं। क्यों नहीं सही है सर, देखिए ना, this alpha this beta, आप बता चुके हैं। अगर हालांकि अगर और आग लगाते हैं, चलिए काम करते हैं, आ, अब यहां से शुरू करते हैं, कहां से शुरू करते हैं, मान लीजिए अगर आप आग भी लगा देंगे तो अल्फा बीटा पर अनसैचुरेशन आ जाएगा। तो मान लीजिए सवाल ये ना हो कि ये पूछा गया होता कि मेरे पास जो कंपाउंड है वो ये, this is double bond O और ये C S three and this is alpha beta unsaturation, ये समझिए बात को। यानी अगर वो कहता है कि मेरे पास जो आदमी है वो alpha beta unsaturated carbonyl compound है, क्या आप बता सकते हैं कि एल्डोल का ये प्रोडक्ट किसने बनाया होगा? तो अब बताइए इससे एक स्टेप पहले का क्या सीन होगा, इससे एक स्टेप पहले का, सर इससे एक स्टेप पहले का सीन होगा वो बीटा हाइड्रोक्सी रहा होगा, ये ये रहा होगा, समझ लो बात को। तो अगर वो बीटा हाइड्रोक्सी रहा होगा तो वो ऐसा दिखाई देता होगा, एक स्टेप जस्ट पहले की बात कर रहा है, यानी एल्डोल के प्रोडक्ट में ये डबल बॉन्ड ओ है और वो बीटा पर ओएच रहा होगा। चलिए ठीक है, अब ये बताइए वो किसने किसने बनाया होगा। अब देखिए करना क्या है कि जब आपको एल्डोल का प्रोडक्ट दिया जाए या तो ये या ये, तो अब आप क्या करेंगे, जो बीटा पर ओएच ग्रुप है उसको डबल बॉन्ड ओ बना दीजिए और अल्फा बीटा वाला बॉन्ड मिटा दीजिए, बस खत्म। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि आप जो हमारा OH है उसको तो डबल बॉन्ड ओ बना दीजिए, यानी ये अल्फा बीटा वाला बॉन्ड मिटा दीजिए और इस OH को डबल बॉन्ड ओ बना दीजिए, बस बात खत्म। यानी किसने एल्डोल किया है वो दिखाई देने लगेगा आपको। कैसे सर, ये देखिए, ये ऐसे आया, ऐसे आया, ऐसे आया, यहां डबल बॉन्ड ओ है, ये ऐसे है, ये ऐसे है और यहां आपका डबल बॉन्ड ओ है। सर इस आदमी ने एल्डोल किया है, आप माने ना माने, यही वो एल्डोल का प्रोडक्ट देगा। यानी जब कभी भी एल्डोल किसने दिया ये पूछा जाए तो क्या तरीका होता है, जिसने एल्डोल दिया है ये बताने के लिए आप सबसे पहले आप अल्फा बीटा अनसैचुरेशन में बीटा पोजीशन पर OH लगा देते हैं। अगर ऑलरेडी OH वाला दे रखा है फिर तो यहीं से आगे बढ़ जाएंगे, अगर ऐसा दे रखा है तो बीटा पर OH बना के ये बनाएंगे। फिर क्या करेंगे सर, अल्फा बीटा वाला बॉन्ड मिटाएंगे। अल्फा बीटा वाला बॉन्ड साफ करना है, समझना, इधर उधर का मत मिटा देना। अल्फा बीटा पोजीशन यही है सर, ये देखिए ये अल्फा है और ये बीटा है। अल्फा बीटा वाला बॉन्ड मिटाएंगे और जहां OH लगा था उसको डबल बॉन्ड ओ बना देंगे बस। तो सर ये वाला बॉन्ड मिट गया, यहां डबल बॉन्ड ओ आ गया, मस्त आपका आंसर होगा। इनमें से चेक कर लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा। सर इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है ये तो दिख ही नहीं रहा, आ, मुझे लगता है यही ऑप्शन सही है ना। एक बार चेक करके देखो, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, बिल्कुल सही है सर। आ, तीसरे कार्बन पे डबल बॉन्ड हो और एक बाहर डबल बॉन्ड हो, यही आपका आंसर सही हो जाएगा। बड़ा आसान सा सवाल। और आगे बढ़ते हैं, ये एक आखिरी सवाल और ले लेते हैं जिसमें ये कहना चाह रहे हैं कि हमारे पास गिलमेंस रिएजेंट है, दिस इज गिलमेन, जो कि कोरे हाउस सिंथेसिस में काम किया जाता है। This is Gilman's reagent. क्या कहना चाह रहे हैं ये आर टू सी वाला, ये कह रहे हैं भाई ऐसा मैं किसी एसिड हैलाइड पर रिएक्ट करूं करूंगा। मैंने कहा कर लीजिए, करेंगे कैसे सर, ये माइनस यहां अटैक करेगा, सीएल यहां से बाहर निकल जाएगा। और ये सर अटैक भी बड़ा फीजिबल है, क्यों? क्योंकि इस कार्बन पर अच्छा खासा डेल प्लस, क्योंकि क्लोरीन का स्ट्रॉन्ग माइनस आई इफेक्ट जो है वो जो कि डोमिनेटिंग है, वो इस कार्बन पर बढ़िया डेल प्लस लेके आता है। इसका मतलब ये हुआ सर जो पहला स्टेप आप तैयार कर रहे हैं वो क्या तैयार कर रहे हैं, जो पहला स्टेप तैयार हो रहा है वो ये है, यहां तो सर और NO2 आपने लगाकर विड्रॉइंग नेचर लगाकर इस पर अटैक और फीजिबल कर दिया और यह आ जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ और सी एस थ्री जाके जुड़ जाएगा और यही इसका फाइनल प्रोडक्ट होगा। क्यों? क्यों गिलमैन फर्दर रिएक्ट नहीं करेगा, नहीं करेगा। C S three whole twice C U L I जो आपने लिया वो फर्दर यहां रिएक्ट करके जो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन करके जैसे होता था वो रिएक्शन फर्दर प्रोसीड नहीं करेगा। यानी अगर आपको किसी एसिड हैलाइड से Ketones बनाने होते तो आप गिलमैन का इस्तेमाल करते, लेकिन अगर कोई बेवकूफ आदमी ये कहता कि भाई ऐसा ये क्यों कर रहे हैं, आप ग्रिग्नार्ड ही ले आते, इतना ड्रामा क्या कर रहे हैं, ये लीजिए C S three M G B R, तो ऐसे में भी तो यही होगा, सी एस थ्री यहां अटैक करेगा, ये बन जाएगा और इधर आ जाएगा C O C S three. लेकिन दिक्कत क्या है कि इसके साथ ग्रिग्नार्ड फर्दर रिएक्ट कर जाएगा। याद आ रहा है, ग्रिग्नार्ड Ketones के साथ फर्दर रिएक्ट कर जाते हैं, ये बिल्कुल हो सकता है। यानी अगर आप ketone तक रुकना चाहते हैं तो आपको गिलमेंस रिएजेंट के साथ रिएक्ट करना पड़ेगा या डाई अल्काइल कैडमियम के साथ आर टू सी डी के साथ रिएक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यही वो लोग होंगे जो कम रिएक्टिव होंगे, क्योंकि इनके आर कैडमियम के साथ या इनका आर कॉपर के साथ जुड़ा है, जो कि कम निगेटिवली, लेस इंटेंस निगेटिवली चार्ज होगा because of less electropositive nature of cadmium and copper. अगर आप मैग्नीशियम के साथ या लिथियम के साथ इनको जोड़ के रखते, यानी अगर आप ग्रिग्नार्ड लेके आते या कोई अल्काइल लिथियम करके ऑर्गेनोमेटालिक लेके आते, तो ऐसे में सर पहले ketone बनता और ketone फर्दर रिएक्ट करके उसको अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता। तो अगर कोई चाहता है कि उसको ketone तक रुकना है तो या तो गिलमैन का इस्तेमाल करो या are to C D का इस्तेमाल करो। अगर आपको लगता है कि नहीं सर हम तो ग्रिग्नार्ड लेके आएंगे, तो ग्रिग्नार्ड ये बनाएगा जरूर, लेकिन फर्दर इसको किसमें कन्वर्ट कर देगा, थ्री डिग्री अल्कोहल। आप चाहते हैं कि नहीं मैं तो आर एल आई लेके आऊंगा, आर एल आई बनाएगा तो ये, लेकिन उसको फर्दर थ्री डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा। समझ रहे हो बात को? तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। चीज़ें आसान हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, और थोड़ा सा अकल लगाया जाए तो चीज़ों को समझा जा सकता है, इनको किया भी जा सकता है। तो मेरा सब लोगों से यही सजेशन है, सब लोगों को यही कहना है कि जम के कोशिश की जाए, कहीं से भी कोई चीज़ें मुश्किल नहीं है, बहुत आसानी से ये काम किया जा सकता है। अगर पुरानी चीज़ों को ध्यान में रखा जाए और नए अटेम्प्ट के बारे में सोचा जाए तो chemistry as a chemistry, whole chemistry की अगर आप बात करें तो मुझे ऐसा लगता है हर बच्चे को इतने दिनों के बाद जब पेपर पहला अटेम्प्ट खत्म हो चुका है, हर बच्चे को इतने दिनों बाद एक चीज समझ में आ जानी चाहिए, पेपर टफ नहीं था, तैयारी खोखली थी। यानी अगर आप तैयारी अपनी एटलीस्ट इस लेवल पर कर लें कि जो चीज लिखी है आपने अपनी कॉपी में कभी भी एक बार जब पढ़ी है वो चीज एक बार दोबारा पढ़ के चली जाए जाए, वो दोबारा जो एक बार समझी थी अगर उसको दोबारा समझ के चला जाया जाए तो मुझे लगता है सर हो ही नहीं सकता कि पेपर में एक अच्छा परसेंटाइल ना लाया जा सके। आप देख रहे हैं सवाल जो हम बार बार इस, इस पूरी सीरीज का पर्पस क्या था, इस पूरी सीरीज में बहुत अच्छे बहुत बम वाले सवाल, मुश्किल सवाल कराए जा सकते थे, बट इस पूरी सीरीज में तुमने ये ऑब्जर्व किया कि हर टीचर ने, pw के हर टीचर ने एक ही काम करने की कोशिश की है, वो ये है कि ज्यादातर प्रीवियस ईयर के सवालों को उठाकर तुम्हें यह बताया जाए, तुम्हें पढ़ा थोड़ी ना रहे थे। एक घंटे में कोई आदमी तुम्हें क्या पढ़ा देगा, तुम्हें सिर्फ यह बताना था कि भाई आप ये देखिए ये सवाल एक जैसे चले आ रहे हैं, एक शिफ्ट का सवाल अगली शिफ्ट में, अगली शिफ्ट का उसकी अगली शिफ्ट में, उससे पहले के साल के सवाल, उसके और पहले के साल के सवाल, इनफैक्ट एडवांस लेवल के सवाल भी मैं तुम्हें दिखा रहा था। ऑलमोस्ट कैटेगरी सेम है सर। कहीं कुछ मैं अगर अभी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करूं तो भी, इनऑर्गेनिक फिजिकल की बात करूं तो भी सर मुझे इस सीरीज को देखकर या इस सीरीज में बैठकर एक चीज समझ में आती है सर कि पेपर सिर्फ ऐसा ही बनना है, पेपर हर साल एक जैसा बन रहा है, पेपर मुश्किल नहीं बनता है। वो अलग बात है कि अप्रैल का अटेम्प्ट जनवरी के अटेम्प्ट से थोड़ा डिफरेंट हो सकता है सर, टफनेस वाइज अच्छा भी हो सकता है, इजी भी हो सकता है, लेकिन सर मुझे ऐसा लगता है कि सर वो कुछ भी करेगा उसके कुछ सेट तरीके हैं सवाल पूछने के, वो सेट तरीके मुझे एक बार पकड़ में आ जाएं और मुझे ये समझ में आ जाए कि मुझे किन चीजों पर ज्यादा फोकस करना है। मैं बहुत क्लियर हूं सर, इस बार का अटेम्प्ट पिछली बार के अटेम्प्ट से बहुत बेहतर गुजरने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि अब मेरे अंदर एटलीस्ट ये कॉन्फिडेंस है कि प्रीवियस ईयर के सवालों को देखकर या इन कॉन्सेप्ट्स को जानने के बाद मुझे ऐसा लगता है जिस बच्चे ने कार्बो aldehyde ketones एसिड का चैप्टर कभी नहीं पढ़ा उसको गिनी चुनी बातों सबसे पहले समझ लेनी चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि वो यही पढ़ के जाए, टाइम था तुम्हारे पास, तुम्हें सब कुछ पढ़ के जाना चाहिए, ज्यादातर चीजें पढ़ के जानी चाहिए, बट फिर भी मैं तुमसे यही कहूंगा जिसको लग रहा है उसको एटलीस्ट ये तो समझ में आ गया है कि चलो एक काम करते हैं, एल्डोल का इंटर, एल्डोल का इंट्रा, कैनिजारो का इंटर, कैनिजारो का इंट्रा, साथ ही साथ आप जो आप ग्रिग्नार्ड के साथ की रिएक्शंस हैं या फिर आप कुछ और रिएक्शन जो हमने अभी देखी, हैलोफॉर्म टेस्ट है, सर ये कुछ गिनी चुनी पांच सात रिएक्शंस, आठ रिएक्शंस हैं जो एनसीईआरटी में स्पेसिफिकली भले ही कम लेवल पर लेकिन दी गई हैं। सर मैं सबसे पहले उनके ऊपर प्रैक्टिस करता हूं, उनके आए हुए सवालों को, उनके दिखे हुए सवालों की प्रैक्टिस करता हूं, ताकि मैं आ, मुझे जो उम्मीद है वो यही है कि आप देखेंगे कि आपको इसी टाइप की कुछ ना कुछ चीजें आगे भी देखने को मिलेंगी। इस सीरीज का यह फायदा उठाया जा सकता है कि एटलीस्ट और कुछ नहीं तो अपने अंदर कॉन्फिडेंस भरा जा सकता है। मैं सब लोगों से यही आ, गुजारिश करता हूं, सब लोगों को यही अपनी सलाह देता हूं कि वो सब बच्चे जो अपने भविष्य के को लेकर सीरियस हैं वो इस बात को, मेरी इस बात को बिल्कुल ध्यान रखेंगे कि ये अटेम्प्ट तुम्हारे लिए कुछ बहुत नायाब काम नहीं करने वाला। ये अटेम्प्ट बिल्कुल वैसा ही होने जा रहा है जो आपने पिछला अटेम्प्ट दिया था। इस अटेम्प्ट के डिफिकल्टी लेवल पर मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा, क्योंकि मैं अगर ये कहता हूं कि डिफिकल्ट पेपर आएगा तो भी गलत होगा, क्योंकि मेंस का पेपर कितना भी डिफिकल्ट हो, वो वो बच्चा जिसने अपने मतलब की चीजों को इकट्ठा करके तैयार किया है उसके लिए वो पेपर डिफिकल्ट हो ही नहीं सकता। इसलिए मेरा सजेशन यही है कि तुम्हारी तैयारी अच्छी है, तुम्हारी तैयारी अभी भी वक्त है, ये तैयारी और बेहतर हो सकती है अगर आप फिर से बहुत समझदारी से चीजों को रिवाइज करें। और वो समझदारी ये कहती है कि हर चैप्टर के सर गिने चुने पांच छह टॉपिक्स जिस पर हर बार सवाल बनते हैं, उनके 20-20 सवालों की प्रैक्टिस कर डालूंगा सर, और उसके बाद जो जो मैंने एक बार पढ़ा है उसको रिवाइज कर लूंगा। मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ पेपर देने जाऊंगा कि आप सोच भी नहीं सकते। और मुझे लगता है मैं अपने परसेंटाइल को, जिनकी परसेंटाइल पिछली बार बहुत अच्छी नहीं आई है, इन परसेंटाइल को बहुत अच्छी बना भी सकता हूं। और साथ ही साथ तुम देख रहे हो एडवांस के लेवल की बात करें तो सर एडवांस के पेपर में भी कुछ अब खास टफनेस नहीं रह गई है। वो तो सर वो मुझे परेशान करता है मैच the column से, वो मुझे परेशान करता है मल्टी करेक्ट ऑप्शन से, जो मुझे सबसे ज्यादा दर्द देते हैं। यानी सवाल तो मुझे आता है लेकिन सर मैं बाहर निकल के इस चीज में परेशान हो जाता हूं कि ये तो मल्टी करेक्ट आंसर था, आपने एक ही सही किया, आपने दो गलत कर दिए, ये कर दिया, वो कर दिया। सर ये वो टफनेस है, ये वो साइकोलॉजी है उसकी, ये वो मेरे दिमाग से खेलता है। लेकिन सर वो बात की बात है, पहले इस काम को खत्म करता हूं। मैं अप्रैल के अटेम्प्ट को बैंड बजा के खत्म करता हूं और मुझे लगता है ये आसान है सब लोगों के लिए। मेरी सब, हम सब लोगों की आ, बेस्ट विशेष तुम लोगों के साथ हैं। ऑल the best, जम के मेहनत करो, खूब खुश रहो। Thank you, thank you so much.